नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमावत आपका प्रतिज्ञा क्लासेज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो एक बार सभी बच्चों को राम राम, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। ठीक है दोस्तों, तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ कृषि जीव विज्ञान। आपके जो बारहवीं की कृषि जीव विज्ञान है उसका MODEL PAPER, भाई जो आपके छप्पन नंबर का पेपर आने वाला है वो किस प्रकार से आएगा, कितने क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाएंगे, वो सारा जो परफॉर्म है दोस्तों वो आज मैं आपके साथ लेके आया हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखना है जिससे आपको पता चल सके भाई क्वेश्चन किस प्रकार से आएंगे, उनको कैसे लिखना है, क्वेश्चनों को कैसे हैंडल करना है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो में अंत तक जुड़े रहना है। ठीक है दोस्तों, तो अपन स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आपका भाग ए, यानी जिसको मैं बोलूँगा आपके खंड ए या सेक्शन ए। तो इसमें आपके सोलह क्वेश्चन रहेंगे। पहले तीन क्वेश्चन आएंगे इसमें इसमें एक तो ऑब्जेक्टिव टाइप के आएंगे, रिक्त स्थान आएंगे जिसको अपन फिल इन द ब्लैंक्स बोलेंगे, इसके अलावा वन वर्ड क्वेश्चन भी रहने वाले। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन इसके अंदर आपसे पूछे जाएंगे, जो आपको अपनी कॉपी के अंदर क्या है लिखने हैं। तो पहला आपके सामने ऑब्जेक्टिव टाइप का यानी वस्तु वस्तुनिष्ठ जो क्वेश्चन है वो ये है दोस्तों कि भाई निम्नलिखित में से कौन सी विधि, भाई निम्नलिखित में से कौन सी विधि आपके संकरण द्वारा प्रजनन की विधि नहीं है। भाई जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उसकी आपके इनमें से कौन सी विधि नहीं है। Which of the following is not a method of breeding by hybridization. आपके सामने ऑप्शन है, पहला है पुंज या बलक मेथड, दूसरा है प्रतिप संकरण या बैक क्रॉस मेथड, तीसरा है आपके सामने वंशावली या पेडिग्री, और चौथा है शुद्ध वंशक्रम या जिसको मैं बोलूँ प्योर लाइन सिलेक्शन मेथड। तो इसमें आपको ध्यान रखना है दोस्तों, जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उस हाइब्रिडाइजेशन के अंदर आपके चार मेथड आते हैं। ठीक है, जिसमें पहला रहता है bulk method, back cross method रहता है, इसके अलावा पेडिग्री है, और इसके अलावा आपका है मल्टी क्रॉस मेथड। जो दोस्तों प्योर लाइन सिलेक्शन मेथड है ये आपके चयन का मेथड है। किसका मेथड है? चयन का। तो इसमें जो आपका हाइब्रिडाइजेशन वाला मेथड नहीं है तो वो होगा आपका डी ऑप्शन, क्योंकि जो प्योर लाइन सिलेक्शन मेथड है ये आपके हाइब्रिडाइजेशन एंड संकरण का मेथड नहीं है, ये चयन यानी सिलेक्शन का मेथड है। इसके अलावा प्योर लाइन के अलावा सिलेक्शन का एक और मेथड आता है जिसको आपके बोला जाता है समूह चयन या मास सिलेक्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। ऐसे आपके सोलह क्वेश्चन आएंगे। टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे बच्चों? सोलह क्वेश्चन आएंगे। तो आप इनको अच्छे से कॉपी में साथ में उतारते जाना है, जिससे आपको एक परफॉर्मा मिल जाएगा भाई किस प्रकार से बोर्ड का आपके छप्पन नंबर का पूरा पेपर आने वाला है। कल के वीडियो में हमें अच्छे से डिस्कस कर लिया था भी आपका किस प्रकार से परीक्षा पैटर्न या पाठ्यक्रम रहने वाला है, किस टॉपिक से कितने कुछ क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। तो उस वीडियो एक बार आप जरूर देख लेना। अब अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान। और बच्चों यह आपके आने वाले एग्जाम जैसा आपके जेट होने वाला है, जो आप एग्रीकल्चर के बच्चे हैं, बीएससी में एडमिशन के लिए आपका एक पेपर होता है जॉइंट एंट्रेंस टेस्ट, जिसको आपके बोला जाता है सेट। तो ये जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है ये आपके वहाँ पर भी लाभदायक रहने वाले हैं दोस्तों, तो इनको आपको अच्छे से करना है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी central arid zone research institute is located, मतलब आपका जो काजरी है, कौन सा है? काजरी।
बहुत अच्छा है दोस्तों, हमेशा से ये क्वेश्चन आता रहता है, आपका ऐसा कोई पेपर नहीं गया अभी तक जिसमें ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। हर बार कोई भी एग्जाम हो एग्रीकल्चर का या मैं कहूँ राजस्थान का, उसमें हमेशा से पूछा जाता है काजरी कहाँ पर है। अगर याद नहीं हो रहा तो सीधी सी ध्यान रखना दोस्तों, काजरी, आफरी और बाजरी तीनों ही कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर, ठीक है। तो काजरी है। और एक चीज़ और ध्यान रखना दोस्तों, इसकी स्थापना 1959 के अंदर हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? 1959 के अंदर इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी, ठीक है। अब मैंने आपको बोल दिया अभी काजरी, आफरी और बाजरी। आफरी क्या है? तो आपका केंद्रीय शुष्क जो वन अनुसंधान संस्थान है वो भी आपका कहाँ पर स्थित है? जोधपुर के अंदर ही है। तो ये आपका कहाँ पर स्थित है? तो देखो पहला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, कहाँ पर स्थित है? जोधपुर के अंदर आपका स्थित है कौन सा? काजरी। अब आता है सर भरतपुर में क्या है? तो दोस्तों भरतपुर में आपके सरसों का अनुसंधान केंद्र है। कहाँ कौन सा है? सरसों का। सरसों का आपका कहाँ पर है? भरतपुर के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा कि सर नागपुर के अंदर क्या है? तो नागपुर में दोस्तों कपास का है, ठीक है। अगर कपास टेक्नोलॉजी का पूछा जाएगा तो ध्यान रख लेना वो आपका बम्बई के अंदर स्थित है। उसके बाद जूनागढ़, जूनागढ़ के अंदर आपका किसका है? मूंगफली का। ध्यान रख लेना जूनागढ़ के अंदर किसका है आपके? मूंगफली का। और एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाता है, आपके एग्रीकल्चर साइंस में आ सकता है भाई राजस्थान के आपके राजकोट किसे बोला जाता है? क्या दोस्तों क्वेश्चन आ सकता है भाई राजस्थान का राजकोट, इंपॉर्टेंट है, राजस्थान का राजकोट किसे बोला जाता है? तो ध्यान रख लेना लूणकरणसर बीकानेर को। किसको? लूणकरणसर बीकानेर को अपने राजस्थान का क्या बोलते हैं? राजकोट। अब आपको पता रहेगा भाई इसको राजकोट क्यों बोलते हैं, क्योंकि लूणकरणसर के अंदर बहुत अच्छी आपके मूंगफली होती है। राजस्थान में सबसे अच्छी जो मूंगफली होती है वो लूणकरणसर के अंदर होती है। और अपने जो भारत के अंदर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा मूंगफली अच्छी होती है वो कहाँ पर होती है? राजकोट। तो इसीलिए राजस्थान का राजकोट कौन सा है? लूणकरणसर। और आपको ध्यान रखना है अभी काजरी कहाँ पर स्थित है? जोधपुर के अंदर आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन लेते हैं इसी के साथ। क्वेश्चनों को दोस्तों अच्छे से लिखते हुए चलना। साथ साथ में अगला है आपके देखो जो पहला चैप्टर था पादप प्रजनन, इससे आपके कितने दो ऑब्जेक्टिव यानी दो आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन आने वाले हैं। इसके बाद अगला है आपके सामने दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है बायोटेक्नोलॉजी वाला पार्ट आ गया। दूसरा चैप्टर से क्वेश्चन है कि डीएनए के सिरे के न्यूक्लियोटाइड को अलग करने का कार्य करता है। जो डीएनए होता है उस डीएनए को आपको सिरे से अलग करेगा, मतलब उसके जो एज होता है उस एज से उसको क्या करेगा अलग। क्या work to separate nucleotide from the end of the DNA, किससे अलग करेगा? एंड से करेगा, ठीक है। तो सीधी सी बात है कौन करेगा? रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, मीन्स आपका प्रतिबंध एंजाइम है वो उसको अलग करने का कार्य करेगा। अब प्रतिबंध एंजाइम है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एक्सोन्यूक्लियेज और एक होता है एंडोन्यूक्लियेज। तो अब आपको देखना है, अभी देखो इसमें दो ऑप्शन ऐसे ही अलग हो गए भाई, लाइगेज नहीं हो सकता और डीएनए पॉलीमरेज नहीं हो सकता। अब कौन सा है? एक है एंडोन्यूक्लियेज, एक है एक्सो। एक्सो का मतलब होता है बाहर, ठीक है, बाहर की तरफ। तो इसका जो सही आंसर जाएगा वो जाएगा आपका एक्सोन्यूक्लियस, मतलब आपका कहाँ से काटेगा? किनारे से काटेगा। एंडो मतलब अंदर, इसको अंदर से या बीच में से जो विशिष्ट जगह होगी वहां से ये आपका क्या होगा दोस्तों, काटेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, एक्सो मतलब बाहर की तरफ। तो सिरे से जो काटेगा वो है एक्सोन्यूक्लियस, तो आपको अंदर से विशिष्ट स्थानों से काटेगा उसको अपन क्या बोलेंगे, एंडोन्यूक्लियस। और ये दोनों ही आपके क्या होते हैं, प्रतिबंध एंजाइम, या जिसको अपन बोलते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, ठीक है। लाइगेज क्या होता है, लाइगेज का मतलब होता है जोड़ने का कार्य करेगा। ये क्या करेगा, आपके जो डीएनए के फ्रेगमेंट होता है उनको जोड़ने का कार्य कौन करता है, तो वो आपका लाइगेज करता है, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है भाई आर आई प्लाज्मिड प्राप्त होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको पता है प्लाज्मिड यानी एक तरीके से वाहक का कार्य करता है, तो आपको बताना है भाई आर आई जो प्लाज्मिड है वो आपका किससे प्राप्त होता है, कौन सा आर आई जो प्लाज्मिड है इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, ठीक है। आपके सामने ऑप्शन है, अच्छे से देखना है। पहला है राइजोबियम मेलिलोटाई, उसके बाद है एग्रोबैक्टीरियम राइजोजिन्स, उसके बाद है बेसिलस थुरिंजिनियस, उसके बाद है थर्मस एक्वेटिक्स। तो देखो दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई आर आई प्लाज्मिड। अगर देखो ऑप्शनों को अलग करते जाए, सबसे पहले अपन अलग करेंगे कौन सा, बेसिलस थुरिंजिएंसिस। ध्यान रखना जो आपकी बीटी कॉटन बनाई गई है, ठीक है, कौन सी इससे बनाई गई है, बीटी कॉटन, ठीक है, जिसको अपन बोलते हैं बीटी कपास, ठीक है, तो वो आपकी इससे प्राप्त हुई है। मेलीलोटाई एक प्रकार का राइजोबियम है जो आपके किसके अंदर, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के अंदर काम आता है। तो इसका जो सही आंसर जाएगा वो आपका बी जाएगा भाई, एग्रोबैक्टीरियम राइजोजिन्स से आपका आर आई प्लाज्मिड प्राप्त होता है। अब इससे आपको दूसरा क्वेश्चन भी याद कर लेना है, दूसरा कौन सा बनेगा, आपसे पूछा जा सकता है टी आई प्लाज्मिड किससे प्राप्त होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों भाई, टी आई प्लाज्मिड किससे आपके प्राप्त होगा, तो ध्यान रखने ला एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस से आपका कौन सा प्राप्त होता है, तो ध्यान रख लेना वो है टी आई प्लाज्मिड, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आर आई किससे, एग्रोबैक्टीरियम राइजोजिन से। और एक नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो आपके वन वर्ड क्वेश्चन रहेंगे, प्लाज्मिड क्या होता है, तो ध्यान रखना दोस्तों प्लाज्मिड एक आपके बैक्टीरिया के अंदर एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जो डीएनए होता है वो आपका क्या होता है, प्लाज्मिड होता है। चलें आगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई निम्नलिखित में से कीट किस कीट को कॉटन बोलवर्म के नाम से जाना जाता है। तो अब आपको पता चल चुका है भाई पहले चैप्टर से दो वस्तुनिष्ठ यानी दो ऑब्जेक्टिव आएंगे, और जो दूसरा चैप्टर है आपका बायोटेक्नोलॉजी या जीव प्रौद्योगिकी, इससे भी आपके कितने दो ऑब्जेक्टिव यानी दो आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन आने वाले हैं। अब आपके सामने पांचवा क्वेश्चन है, विच ऑफ फॉलोइंग, ठीक है, insect is also known as cotton bollworm. ये मैंने आपको बहुत अच्छे से बता रखा है ऑफलाइन के बच्चों को कि भाई जो कॉटन बोलवर्म होती है, ठीक है, इसके बहुत सारे आपके नाम होते हैं। ऑप्शन कौन से हैं, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरिया, ठीक है, सिसेमिया इन्फेरेंस, एमसेक्टा मुरी, कार्पोमिया वेसुवियाना। बहुत बार बताया दोस्तों, तो हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा होता है कौन सा, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, कौन सा आपके हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा।
इसके दो तीन आपके नाम होते हैं, इसी को आपके कॉटन बोलवर्म या जैसे मैं बोलूँ आपके अमेरिकन बोलवर्म इसी का नाम है। साथ में ही इसको आपके क्या बोला जाता है, चने का फली छेदक, भाई पोड बोरर ऑफ ग्राम भी इसी को बोला जाता है, चने का फली छेदक, ध्यान रखना। सेसेमिया इनफेरेंस है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है दोस्तों कि भाई इसको आपके क्या बोला जाता है, पिंक स्टेम बोरर, ठीक है, pink stem borer of, pink stem borer of wheat, ठीक है, pink stem borer of wheat आपके इसी को बोला जाता है, मतलब आपके गेहूं का तना छेदक, वेरी इंपॉर्टेंट है गेहूं का तना छेदक। ये आपके दोस्तों हर एक जो है पूछा जाएगा भाई कौन सा क्या है कौन सा कुछ नहीं है। उसके बाद आता है एमसेक्टा मोरई, ठीक है, एमसेक्टा मोरई और एमसेक्टा एल्बी स्ट्रिगा है, ये आपके कातरा यानी रेड हैरी कैटरपिलर का साइंटिफिक नेम है। उसके बाद आता है कार्पोमिया वेसुवियाना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कोई भी एग्जाम में चले जाओ ये आपसे हमेशा से पूछा जाता है। ये होती है आपके बेर की फल मक्खी, ठीक है, फ्रूट फ्लाई ऑफ बेर। चले बच्चों आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई रेगिस्तानी टिड्डी अंडे देती है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब अगर मैं आपके सामने बात करूं तीसरा चैप्टर में आपके कितने इंसेक्ट है बच्चों, मतलब कितने कीट है, दस कीट है। अब इन दस कीट में से ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन या फिलिंग द ब्लैंक्स कैसे कैसे बनेंगे वो भी मैं आपको साथ में बता रहा हूँ। देखो सबसे पहले तो उसका साइंटिफिक नेम क्या है भाई, उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, उसके बाद वो किस गण का है, उसके बाद उसका कुल यानी फैमिली कौन सी है, ठीक है, उसके बाद उसमें किस प्रकार का आपका कायांतरण यानी मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है, उसके अलावा इसमें से आपके पूछा जाएगा वो अंडे कहाँ पर देती है, ठीक है भाई वो आपके अंडे कहाँ पर देगी, पत्ती के नीचे देगी, भूमि में देगी, या आपके तने पर देगी, फलों में देगी, कहाँ पर देगी। और इसके अलावा आपसे इसमें से क्वेश्चन बनेंगे जैसे स्पेसिफिक है भाई आपके दीमक होता है उसको सोशल इंसेक्ट बोला जाता है, पूछा जा सकता है कि इसको सोशल इंसेक्ट बोला जाता है क्या कुछ है। तो इस प्रकार से आपके छोटे छोटे जो क्वेश्चन है वो इन्हीं में से ये पॉइंटों से बनेंगे। तो अब आपके सामने क्वेश्चन क्या है भाई, रेगिस्तानी टिड्डी है वो अंडे देती है, डेजर्ट लोकस्ट ले एक एट, भूमि में देती है भाई, सोइल यानी लैंड के ऊपर देती है, या पत्तियों पर देती है, या तने पर देती है, या फलों के ऊपर देती है। तो इसका जो सही आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा, आपके भूमि में देती है दोस्तों, इन द लैंड. तो अब आपने देख लिया अभी शुरुआत के जो तीन चैप्टर है, इन तीनों चैप्टर में से प्रत्येक चैप्टर में से आपके दो दो क्या हो गए, वस्तुनिष्ठ या ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कीटों के नियंत्रण हेतु प्रयुक्त होने वाली यांत्रिक विधि है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर बच्चों आपको ये चौथे चैप्टर से क्वेश्चन है जिसमें आपका पूरा कीटों का प्रबंधन दे रखा है, ठीक है। अब इन कीटों का अगर अपन प्रबंधन करते हैं, मैं आपके सामने चार रहेंगे। पहला आता है दोस्तों फिजिकल यानी जिसको भौतिक नियंत्रण भी बोला जाएगा, इसके अलावा आपके सामने रहने वाला मैकेनिकल, जिसको अपन यहीं पर बात कर रहे हैं आपका यांत्रिक। तीसरा आपके सामने रहने वाला है कर्षण, या जिसको अपन बोलते हैं कल्चरल। चौथा आपका रहने वाला है रासायनिक, ठीक है, जिसको अपन बोलेंगे केमिकल। और लास्ट में आपका आएगा बायोलॉजिकल। लास्ट में कौन सा आएगा? बायोलॉजिकल, या जिसको अपन क्या बोलेंगे, जैविक। तो बस अगर इन पांच टर्मों को आपने अच्छे से समझ लिया दोस्तों, ठीक है, तो सीधी सी बात है आपका चार नंबर जो टॉपिक है, चार नंबर का जो अध्याय है वो आपका अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब चार नंबर के अध्याय में देखो, सबसे पहले आता है भौतिक, मतलब जिसमें आपके कीटों का नियंत्रण किया जाता है भाई तापमान में आगे पीछे करके, आर्द्रता के अंदर, ध्वनि के द्वारा, तो वो सारे किसके अंदर आएंगे, भौतिक। यांत्रिक यानी मैकेनिकल, जिसमें अपन क्या कर रहे हैं, कुछ फोर्स लगा रहे हैं, कुछ एनर्जी आपकी क्या हो रही है, खत्म हो रही है, वो आपके किसके अंदर आ जाएंगे, यांत्रिक के अंदर आ जाएंगे। कर्षण के अंदर जो अपन नॉर्मल कल्चर प्रैक्टिस करते हैं, फसल कब लगानी है कब नहीं लगानी है, क्या अपन सब फसल को जल्दी लगा के कीट के नियंत्रण को रोक सकते हैं, या कीट के जो अटैक हो रहा है या उसका जो प्रभाव है वो अपन कम कर सकते हैं, ठीक है। सिंचाई कब करनी है, कितना फर्टिलाइजर देना, मतलब उर्वरक कितना देना है कितना नहीं देना है, तो वो सारी चीज़ें आपके इसके अंदर आएगी। रासायनिक मतलब आपके केमिकल्स यानी आपके जो पेस्टिसाइड्स आते हैं उनका आपको क्या करना है, उपयोग करना है। बायोलॉजिकल यानी जैविक, सीधी सी बात है भाई आपके जो सजीव है, जैसे आपके पैरासिट आ जाएंगे, पैरासिटोइड आ जाएंगे, ठीक है, प्रीडेटर्स आ जाएंगे, इनका उपयोग करके आपको क्या करना है, कंट्रोल करना है। तो ये आपके पांच टर्म है, अगर इन पांच टर्मों को अच्छे से पढ़ लोगे तो आपका ये चैप्टर है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब अपना क्वेश्चन है भाई कीटों के नियंत्रण हेतु होने वाली यांत्रिक मीन्स मैकेनिकल, मतलब जिसमें ऊर्जा खर्च हो रही है। तो सीधी सी बात है, पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है कि भाई ट्रेंचिंग यानी खाई खोदना। अरे भाई खाई खोदोगे तो सीधी सी बात है ना, आपके पास क्या होगी, एनर्जी खत्म होगी, फोर्स लग रहा है ना। उसके बाद आता है हस्त जाल द्वारा हैंड नेट, मतलब आपके पास एक जाल होता है, उस जाल के द्वारा आपको क्या करना है, कलेक्ट करना है। तो सीधी सी बात है उसमें भी तो मेहनत लग रही है। लास्ट में आता है वृक्ष के तने पर पट्टी बांधना, tree banding, very very important रहने वाला। तो इसके तीनों ही ऑप्शन आपके क्या है, सही है भैया, सारे ही सारे कैसे आपके यांत्रिक विधियों के द्वारा कंट्रोल होते हैं, या यांत्रिक विधियों के अंदर ये सारे ही आते हैं। खाई खोदो, हैंड नेट आ गया, ट्री बेंडिंग आ गया, ये सारे किसके अंदर आएंगे, आपके यांत्रिक विधियों के अंदर। तो बच्चों इन क्वेश्चनों को आपको अच्छे से समझते हुए चलना है, इन्हीं से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चन आपके पेपर के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको अच्छे से छप्पन नंबर लाने हैं दोस्तों तो इस पेपर को अच्छे से देख लेना, आपको परफॉर्मा मिल जाएगा, क्योंकि अब आपके पास ओनली एंड ओनली बीस से पच्चीस दिन बचे हैं। तो सबसे पहले अगर आपको एक MODEL PAPER मिल जाए भाई किस प्रकार से पेपर आने वाला है, तो इस वीडियो को जरूर आपको लास्ट तक देखते रहना है दोस्तों। चले भाई आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है पायरेथ्रम नामक कीटनाशक किससे प्राप्त किया जाता है?
अच्छा क्वेश्चन है, यह भी आपका फोर्थ नंबर चैप्टर से ही है, ठीक है। तो देखो पायरेथ्रम नामक कीटनाशक किससे प्राप्त किया जाता है? एक insecticide called pyrethrum is obtained from. तो ये आपके हॉर्टिकल्चर में भी आता है। सीधे सी बात ध्यान रखना, एक फ्लावर होता है जिसको अपन बोलते हैं क्राइसेंथेमम। क्या बोला जाता है? क्राइसेंथेमम। अगर मैं नॉर्मल भाषा में कहूँ तो गुलदाउदी अपन जिसको बोलते हैं, उससे ये आपका प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो अभी तक आपने देखा है कि आपके जो आठ क्वेश्चन आए हैं वो शुरू के चार चैप्टर से आए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई भारत में पादप रोग विज्ञान का जनक माना जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, भारत के अंदर आपके प्लांट पैथोलॉजी का फादर किसको माना जाता है, ठीक है। कि father of plant pathology in India. Simple सा है बच्चों, ये रखा है आपके ईजे बटलर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? ईजे बटलर को आपके भारत के अंदर प्लांट पैथोलॉजी का क्या बोला जाता है? फादर बोला जाता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। वासुदेवा और बार्बर है, ये आपके निमेटोड से रिलेटेड है। तो देखो बच्चों, अभी तक जो शुरुआत के नौ क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, वो आपके कौन से चैप्टर से? शुरू के पांच चैप्टर से। तो अगर आपको अच्छा स्कोर करना है बोर्ड के अंदर, आपको अगर अच्छे परसेंटेज बनाने हैं, तो सीधी सी या अपन मैं कहूँ नॉर्मल सी बात है, आपको शुरू के जो अध्याय एक, अध्याय दो, अध्याय तीन, अध्याय चार और अध्याय पाँच है, ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है दोस्तों। ज़्यादातर जो क्वेश्चन रहने वाले हैं वो आपके इन्हीं पांच चैप्टर से रहने वाले, बाकी वाले चैप्टर हैं उनको आपको अच्छे से कवर करना है, जिसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपका अध्याय नंबर नौ, जिसको अपन कहेंगे निमेटोड, ठीक है। अब देखो अगला क्वेश्चन है, टमाटर का पर्ण कुंचन रोग किसके द्वारा संचारित होता है? तो ध्यान रख लेना, आपका टमाटर का जो लीफ कर्ल डिजीज होता है टोमेटो का, वो किसके द्वारा होता है? तो मैंने आपको पहले ही बताया था, ज़्यादातर केसेज के अंदर या तो व्हाइट फ्लाई आती है या एफिड आता है। तो इसमें देखो आपका कौन सा दे रखा है, इसमें आपका दे रखा है व्हाइट फ्लाई, जिसको अपन बोलते हैं सफ़ेद मक्खी। क्या बोला जाता है? सफ़ेद मक्खी, बेमेसिया टेबेसाई। कई बार नाम पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखना, बेमेसिया टेबेसाई। अब देखो तो बच्चों, आपको मैं एक ट्रिक बताने वाला हूं, अगर वो आपने सीख ली तो सीधी सी बात है, आपके नंबर कटने से जो छोटे मोटे नंबर कटते हैं ना, वो आपके बच जाएंगे। कैसे? जब भी आप अपनी कॉपी में कोई भी साइंटिफिक यानी वैज्ञानिक नाम लिखो तो उसको अंडरलाइन करना बच्चों मत भूलना, ठीक है, क्योंकि एक लिखने का नियम होता है। जैसे हम तो कंप्यूटर में लिखते हैं तो हम इसको इटैलिक कर देते हैं, इनमें इटैलिक में लिखना जरूरी होता है। अब आप तो इटैलिक मतलब तिरछा नहीं लिख सकते हो, तो सीधी सी बात है, जब भी कोई भी आप वैज्ञानिक नाम लिखो, चाहे फसल का लिखो, चाहे किसी भी कीट का लिखो, चाहे किसी भी रोग का लिखो, चाहे कोई भी फल का लिखो बच्चों, तो लिखते समय आपको यही ध्यान रखना है भाई जैसे मैंने बेमेसिया टेबेसाई लिखा, मैंने अंडरलाइन किया, तो आपको भी इसी प्रकार से क्या करना है बच्चों, अंडरलाइन करते हुए चलना है। अगर अंडरलाइन नहीं करोगे तो इनके नंबर कट जाएंगे। तो ये चीज़ें आपको नॉर्मली छोटी छोटी जो बातें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है।
चले बच्चों आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई राजस्थान के स्थानीय लोग हैं वो किस रोग को मोलिया के नाम से पुकारते हैं? भाई वो कौन सा रोग है, ठीक है, जिसको राजस्थान के रोग क्या बोलते हैं? मोलिया। तो ध्यान रख लेना, सबसे पहले तो ये निमेटोड वाला रोग है। तो देखो येलो ईयर रोट है, cereal cyst nematode, stem rust of wheat या कवर्ड स्मट ऑफ बार्ले। तो सीधी सी बात है, पहले देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कई क्वेश्चनों को करने का आपको तरीका ना। राजस्थान के स्थानीय लोग किस रोग को, ठीक है, which disease is called Molia by the local people of Rajasthan. अब आपको पता है मोलिया इस निमेटोड के द्वारा होता है। तो देखो स्टेम रस्ट और कवर्ड स्मट आपके वैसे ही कट जाएंगे। अब पीछे कौन सा बचा, येलो ईयर रोट या सीरियल सिस्ट निमेटोड। तो ध्यान रखना, जैसे इंग्लिश में तो इन्होंने सीरियल सिस्ट निमेटोड या इसी को आपके इंग्लिश में लिखा जाता है दोस्तों मोलिया डिजीज। क्या लिखा जाता है? मोलिया डिजीज लिखा जाता है। अब आपको देखना है इसको क्या बोला जाता है, तो खाद्यान्न की पुट्टी रोग भी बोला जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं अपन। अगला है आपके सामने कि भाई काली स्लग का प्रकोप मुख्यतः होता है। जो काली स्लग होती है ये भी आपके जो चैप्टर नंबर निमेटोड वाला है, ठीक है, जिसमें आपके स्लग और स्नेल आते हैं वही है। तो काली स्लग का आपका प्रकोप देखने को मिलता है। ऑप्शन है मक्का के अंदर है, पान के अंदर है, चाय के अंदर है या गेहूं के अंदर है। तो इसका ध्यान रख लेना भाई, जो काली स्लग होती है उसका प्रकोप आपको किसमें देखने को मिलता है, पान के अंदर देखने को मिलता है। ठीक है, जो काली स्लग होती है उसका प्रकोप आपको किसमें देखने को मिलता है, पान के अंदर देखने को मिलता है। चलें आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं बच्चों, फिर टिड्डे के मुखांक किस प्रकार के होते हैं। अगर बच्चों आपने चैप्टर नंबर तीन यानी अध्याय नंबर तीन अच्छे से पढ़ा है, उसको अच्छे से कवर कर लिया है, तो सीधी सी बात है आगे जो आपके ग्रास होपर वाला, ठीक है, टॉपिक आने वाला है, ग्रास होपर वाला जो अध्याय है वो आपका अच्छे से कवर हो जाएगा, उसमें आपको ज़्यादा कुछ याद करने की समस्या नहीं रहेगी। तो ध्यान रख लेना भी आपका किसको बोला गया है, टिड्डे के मुखांक किस प्रकार के होते हैं, which what type of mouth part do you grasshoppers have, भाई ग्रास होपर्स में किस प्रकार के आपके माउथ पार्ट्स होते हैं। तो ध्यान रख लेना, ग्रास होपर आपने देखा होगा ये होते हैं दोस्तों काटने व चबाने वाले, biting and chewing type, very very important है। कौन से रहने वाले हैं आपके, बाइटिंग एंड चिविंग टाइप की। चलें आगे बच्चों, आगे लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मोम ग्रंथियां पाई जाती है। ठीक है, हनीबी वाला चैप्टर आ गया आपका। भाई wax gland are found in, wax gland होती है वो किसके अंदर पाई जाती है। ठीक है भाई, रानी मधुमक्खी के अंदर, क्वीन ऑफ हनीबी के अंदर, नर मधुमक्खी के अंदर या श्रमिक के अंदर, या नर या रानी दोनों के अंदर आपके पाई जाती है। तो ध्यान रखना है आपको कि भाई जो होती है कौन सी, ये आपके श्रमिक के अंदर पाई जाती है। किसके अंदर पाई जाती है बच्चों? श्रमिक के अंदर आपके पाई जाती है, ठीक है। वर्कर बी के अंदर आपकी मोम ग्रंथियां पाई जाती है। चलें आगे, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने, भाई मत्स्य पालन की राजस्थान जनजाति क्षेत्रीय विकास संघ लिमिटेड योजना राजस्थान के कौन से भाग में स्थित है? ठीक है, कि भाई जो आपकी एक संस्था है राजस्थान जनजातीय क्षेत्रीय विकास संघ लिमिटेड, ठीक है, Rajasthan tribal regional development association limited scheme of fisheries in is situated in which part of Rajasthan? पूर्वी पार्ट में है, दक्षिणी भाग में है, उत्तरी भाग में या पश्चिमी? तो ये है आपके डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर साइड, मीन्स आपके कौन से भाग के अंदर है बच्चों? ध्यान रखना है दक्षिणी भाग के अंदर। कौन से भाग के अंदर है आपके? दक्षिणी भाग के अंदर है दोस्तों, ठीक है। डूंगरपुर बांसवाड़ा वाला जो एरिया आता है दक्षिणी भाग के अंदर है आपके स्थित है। चलें आगे बच्चों, अगला लास्ट क्वेश्चन है कि भाई नीली क्रांति किससे संबंधित है? Blue revolution is related to. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हर बार आता है, जेट के एग्जाम में भी पूछा जाता है, आईसीआर सीवीटी हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो ध्यान रखना है, blue revolution is related to मछली उत्पादन से, खाद्यान्न से, दूध से या जैविक उत्पादन से। तो देखो सबसे पहले दोस्तों आपको ध्यान रखना है बच्चों, देखो दूध, दूध कैसा होता है? सफेद, तो संबंधित क्रांति कैसी होगी? सफेद क्रांति। कैसी क्रांति होगी? सफेद क्रांति, ठीक है। अब उसके बाद आता है फूड ग्रेन, सीधी सी बात है खाद्यान्न कैसे होता है या खाद्यान्न वाली जो फसलें होती है कैसी होती है? हरी। तो हरित क्रांति यानी जो ग्रीन रिवोल्यूशन होती है वो आपके खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है। उसके बाद पानी कैसा होता है? ठीक है, मछली किस में रहती है? पानी में। और आपने गाना सुना होगा ये पानी है ब्लू ब्लू ब्लू, तो ये ध्यान रखना ब्लू कहाँ से आ गया? मछली उत्पादन से, ठीक है, याद रह गया दोस्तों, सीधा ध्यान रखना है। मछली, मछली पानी के अंदर रहती है। और आपने वो गाना सुना होगा सनी लियोनी वाला, ये पानी है आज ब्लू ब्लू, ये दिन भी ब्लू ब्लू, तो ये सारा आपका ब्लू वाला है। तो ध्यान रखना ब्लू या जो नीली क्रांति है वो आपकी कौन सी है? मछली उत्पादन या फिश प्रोडक्शन से संबंधित है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी। अब आपने देखा है जो सोलह क्वेश्चन है, कितने? सोलह क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव यानी वस्तुनिष्ठ टाइप के, वो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप है। और इसमें ज़्यादातर जो टॉपिक कवर किए है, पहला मतलब जो पादप प्रजनन, जैव प्रौद्योगिकी, कीट, कीटों का प्रबंधन और निमेटोड वाले चैप्टर से क्वेश्चन ज़्यादा रहे। और आपके मत्स्य पालन यानी जो लास्ट वाला है अभी राजस्थान में आपके पालने योग्य मछलियाँ, ठीक है, तो ये चैप्टर रहे थे। अब आपके जो क्वेश्चन रहने वाला है, पहला हो गया खंड, जो पहला सेक्शन ए है उसमें पहले तो वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के ये सारे क्वेश्चन थे बच्चों, वो सारे कैसे थे? आधे नंबर के क्वेश्चन थे, मतलब प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का था? आधे नंबर का। अब आपके सामने आएंगे रिक्त स्थान, मतलब फिल इन द ब्लैंक्स। ये भी जितने भी क्वेश्चन रहने वाले हैं ये भी आपके बच्चों सारे कैसे हैं? आधे आधे नंबर के क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। अब देखो तो वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन मतलब आपके जो फिल इन द ब्लैंक्स है इसमें आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले क्या बोल रहा है, देखो पहला जो है वो क्या है आपके सामने, तो ये है आपके सामने भाई किसी जीव के किसी लक्षण में होने वाले, देखो टर्म पकड़ना, आकस्मिक व वंशागत परिवर्तन को क्या बोलेंगे? भाई जो अचानक परिवर्तन हो रहे हैं या जो वंशानुगत होते हैं, a sudden and hereditary change in any characteristic of a organism. सीधी सी बात है बच्चों, इसमें ध्यान रख लेना आपका होगा उत्परिवर्तन मीन्स म्यूटेशन, उत्परिवर्तन मीन्स म्यूटेशन होता है बच्चों, क्या होगा? म्यूटेशन। और अगर आपको इन क्वेश्चनों को अच्छे से प्रिपेयर करना है, भाई सर मेरे को ये क्वेश्चन अच्छे से करने हैं, तो ध्यान रख लेना आपका जो प्रत्येक चैप्टर है उस प्रत्येक चैप्टर के पीछे क्या लिखे हुए हैं, महत्वपूर्ण बिंदु लिखे हुए हैं। क्या लिखे हुए हैं बच्चों? महत्वपूर्ण बिंदु। तो इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को आपको क्या करना है, याद करते हुए चलना है। सारे वो आपका जो चैप्टर है उसमें वो सारे महत्वपूर्ण बिंदु लिखे हुए हैं, तो आपके वहीं से क्वेश्चन है वो ज़्यादा आने के चांसेज रहेंगे। भाई फिल इन द ब्लैंक्स है वो वहीं से आपकी लाइनें उठाई जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने सेकंड नंबर इसी में फिल इन द ब्लैंक्स में, भाई जिन पादपों में क्या बोला जा रहा है, जिन पादपों में वांछित लक्षण के लिए बाहरी डीएनए, बाहरी डीएनए उपस्थित होता है ऐसे पादप कहलाते हैं। भाई आपको बताना है वो कौन से पादप है जिनके अंदर आपके वांछित लक्षण के लिए बाहरी डीएनए उपस्थित होता है। तो ध्यान रखना ऐसे पौधों को आपके बोला जाता है ट्रांसजेनिक। क्या बोला जाएगा? ट्रांसजेनिक प्लांट। क्या बोला जाता है? ट्रांसजेनिक पादप, इंग्लिश में बोला जाएगा ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक प्लांट। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके सामने। ठीक है, तो ये देखो आपके एक ही क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है संवर्धन द्वारा अगुणित पौधे प्राप्त किए जाते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, मैंने बहुत बार बताया अपने ऑफलाइन के बच्चों को भी यहाँ से क्वेश्चन हमेशा से आपके आता ही आता है। और क्या कुछ क्वेश्चन आता है वो देखो क्या बोल रहा है, haploid plant are obtained by culture. चार पांच प्रकार के टिश्यू कल्चर के कल्चर होते हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना पोलन कल्चर के द्वारा या पराग संवर्धन के द्वारा। कौन सा संवर्धन? पराग संवर्धन, या जिसको अपन बोलते हैं पोलन कल्चर के द्वारा। पोलन यानी आपका हमेशा से कैसा होता है, हैप्लोइड होता है। अगर आपसे पूछा जाए वायरस फ्री प्लांट तो मेरिस्टेम कल्चर आएगा, विभोज्यतक संवर्धन। उसके बाद अगला क्वेश्चन वापस अपने तीसरे चैप्टर से, दीमक मिट्टी में रहना अधिक पसंद कर, पसंद करता है, termite prefer to live in soil. भाई जो आपका दीमक यानी टर्माइट होता है वो कौन सी मृदा में रहना पसंद करता है? देखो टर्माइट होता है वो मेनली आपके क्रॉप को अफेक्ट करता है, मूंगफली को। मूंगफली आपको पता है कैसी मिट्टी में होती है, बलुई मिट्टी के अंदर। तो ध्यान रख लेना बलुई मिट्टी में रहना पसंद करेगा। ठीक है, कौन सी बलुई? बलुई मिट्टी के अंदर ये आपका रहना पसंद करेगा। उसके बाद एक खपरा भृंग गण का सदस्य है, जो खपरा बीटल है इसका ऑर्डर कौन सा है? अभी जब हमने ये अपना वीडियो स्टार्ट किया था, ठीक है, तो मैंने अब जब अपने MODEL PAPER स्टार्ट किया था तो उसमें पहले क्वेश्चन था, तो उसमें मैंने आपको बताया था यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो जो खपरा भृंग है आपके कौन से ऑर्डर का है, ध्यान रखना कोलियोपटेरा। ठीक है, कोलियो।
कौन सा है दोस्तों? कोलियोप्टेरा। मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ कोलियोप्टेरा। इसमें ध्यान रख लेना, ये पी हमेशा बच्चों साइलेंट रहता है। कौन सा रहता है? ये पी आपका हमेशा साइलेंट रहता है। अगला क्वेश्चन है, भौतिक विष कीटों को क्रिया द्वारा मारते हैं। इंपॉर्टेंट है, दे रखा है तो ध्यान रखना, जो भौतिक विष होते हैं वो तो क्या करते हैं, या तो उनका दम घोट के या निर्जलीकरण द्वारा। किसके द्वारा? दम घोट कर या निर्जलीकरण के द्वारा। किसके द्वारा? दम घोट के या आपका निर्जलीकरण के द्वारा भी नष्ट करते हैं। उसके बाद केचुए में उत्सर्जन होता है, तो ध्यान रखना केचुए में जो उत्सर्जन होता है वो नेफ्रीडिया के द्वारा होता है। कैसा होता है? नेफ्रीडियल सिस्टम होता है। तो किसके द्वारा होता है? नेफ्रीडिया। इंग्लिश में भी आपके क्या बोलेंगे? नेफ्रीडिया ही बोला जाता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई सूत्रकृमियों को संघ में रखा गया है, nematode are placed in the phylum. भाई निमेटोड को किस फाइलम में रखा गया है? तो बच्चों सीधी सी बात होती है आपके जो निमेटोड है इसको आपके कौन से फाइलम में रखा गया है? नेमेटोडा। नाम से ही पता चल रहा है कौन से में रखा गया है, नेमेटोडा के अंदर आपका रखा गया। कौन से फाइलम में रखा गया है? नेमेटोडा फाइलम के अंदर आपका रखा गया। अगला है को लांस सूत्रकृमि के नाम से भी जाना जाता है, is known as lance nematode. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें ध्यान रखना हेपेलोलेमस, ध्यान रख लेना बच्चों, हेपेलोलेमस प्रजाति कौन सी आएगी? हेपेलोलेमस प्रजाति। इंग्लिश में भी यही है आपका, हेमेस, हेपेलोलेमस स्पीसीज को लांस सूत्रकृमि के नाम से क्या है जाना जाता है। अगला है लास्ट, मछली के तेल में पर्याप्त मात्रा में होता है, fish oil content in sufficient quantity. तो ध्यान रखना विटामिन ए होता है वो सफिशिएंट क्वांटिटी के अंदर होता है। कौन सा होता है बच्चों? विटामिन ए। कौन सा होता है? विटामिन ए होता है, वो आपके सफिशिएंट क्वांटिटी के अंदर होता है। किसके अंदर? फिश ऑयल के अंदर। तो अभी तक आपने देखा फिल इन द ब्लैंक्स कितने आएंगे? दस आएंगे, ठीक है, सारे आधे आधे नंबर के मीन्स पांच नंबर के रहने वाले हैं। अब आपके सामने आएंगे बच्चों क्वेश्चन, एक लाइन में आपको या वन वर्ड में आंसर देना है। देखो तीसरा क्वेश्चन रहने वाला है, सेक्शन एम ही है, क्या बोलेगा? निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द तथा अथवा पंक्ति में लिखिए। Write answer the following question in one word या वन लाइन। भाई आपको या तो एक शब्द में आंसर देना है, एक लाइन में। बच्चों नंबर कमाने का यही तरीका होता है भी आप प्रत्येक जो क्वेश्चन है उसको अच्छे से पढ़े और जितना बोलता है उतना ही लिखना है। आपको ऐसे रामायण नहीं गानी है। मैंने आपसे पूछा ग्रामीण क्या होता है, आप लगाने लगे सर ग्रामीण ये होता है, इसमें वो होता है, इतने टाइप होते हैं। अरे बच्चों मैं आपसे पूछ क्या रहा हूँ भाई ग्रामीण क्या आप इतना ही बताओ, आप इतने रामायण क्यों गा रहे हो? भाई मैंने आपसे पूछा भाई राहुल गांधी के पिताजी कौन है, आप तो उसके आसपास की बातें करने लगे, वो है ढेकड़ा फलाना। ऐसे बच्चों नंबर नहीं आएंगे। तो आपको क्या करना है, अब देखो फिल इन द ब्लैंक्स है, ऑब्जेक्टिव है, वो आप मेरे को पता है भाई आप कर लोगे। भाई जो रिक्त स्थान या वस्तुनिष्ठ है वो आप आराम से कर लोगे। पर अब जो ये क्वेश्चन आएंगे ये आप किस प्रकार से लिख कर रहे हो या किस प्रकार से आप प्रेजेंट कर रहे हो, यही आपका तय करेगा भाई आपको कितने नंबर मिलेंगे या कितने परसेंटेज आप बना सकते हो। इन क्वेश्चनों को आपको अच्छे से लिखते हुए चलना, मैं सारी चीज़ आपके सामने बताऊंगा। तो सबसे पहले आता है दोस्तों कि भाई देखो ग्रामीण के कहलाता है। देखो दो चीज़ें होती है, हमेशा से ध्यान रखना, एक होता है ग्रामीण, क्या होता है ग्रामीण, जिसको अपन बोलते हैं डोमेस्टिकेशन। एक होता है पादप पुनर्स्थापन, ठीक है, जिसको बोला जाता है प्लांट इंट्रोडक्शन। देखो दोनों चीज़ों में हमेशा से कंफ्यूजन होता है, ये हमेशा से ध्यान रख लेना। देखो मनुष्यों के द्वारा डोमेस्टिकेशन क्या होता है अभी, मनुष्यों के द्वारा, किसके द्वारा, मनुष्यों के द्वारा अगर जंगली प्रजातियों को, ठीक है, कौन सी प्रजातियों को बच्चों, जंगली प्रजातियों को, मनुष्यों के द्वारा अगर जंगली प्रजातियों को, किसको, मनुष्यों द्वारा जंगली प्रजातियों को खेती करने के लिए काम में लेना, ये उसी करने के लिए, खेती करने के लिए, तो सीधी सी बात है वो क्या कहलाता है, डोमेस्टिकेशन। मतलब अगर आप जंगल से कोई भी चीज़ लेके आ रहे हो और उसकी खेती कर रहे हो, वो हमेशा क्या कहलाता है, ग्रामीण। प्लांट इंट्रोडक्शन क्या होता है भाई, जो आपका कहीं पर पहले उग रहा है, ठीक है, और उसको अपने देश में लाके कल्टीवेट करवाना ही आपके क्या कहलाता है, पादप पूरे स्थापन। भाई जैसे गेहूं की एक वेराइटी है, जैसे मैं आपके सामने बात करता हूँ चावल, चावल की एक वेराइटी है I R I eight, ये आपके पहले ग्रो हो रही थी कहीं पर, ठीक है, कहाँ पर कहीं पर क्या हो रही थी, ग्रो हो रही थी, पर अपने भारत में नहीं हो रही थी, इसको अपने यहाँ पर लाके इंट्रोड्यूस करवा दिया गया, तो ये क्या कहलाएगा, पादप पूरे स्थापन। अब आपकी एक क्रॉप थी, जैसे मैं आपके बोलूँ चावल, इसकी कोई वाइल्ड स्पीसीज थी, उस वाइल्ड स्पीसीज को अपन लाके यहाँ ग्रो करवा रहे हैं, दैट मीन्स इस बोला, इसको क्या कहेंगे अपन, ग्रामीण या डोमेस्टिकेशन आपके बोला जाएगा। तो ये चीज़ आपको इन दोनों में ध्यान रखनी है। डोमेस्टिकेशन का मतलब होता है कोई भी जो मनुष्य के द्वारा जंगली प्रजाति है उसको खेती करने के लिए उपयोग में लेना ही आपके, या उगाना ही आपके क्या कहलाता है, खेती करने के लिए क्या है, उगाना, ठीक है, खेती करने के लिए उगाना आपका क्या कहलाएगा दोस्तों, ग्रामीण या जिसको अपन बोलते हैं डोमेस्टिकेशन। प्लांट इंट्रोडक्शन अलग होता है, भाई मान लीजिए आपकी कोई वेराइटी है, ठीक है, जो पहले तो कहीं पर उग रहा है कोई भी अलग दूसरे देश में, उसको अपने यहाँ ला के क्या कर रहे हैं, इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, इसको अपन क्या बोलेंगे, प्लांट इंट्रोडक्शन या पादप पुनः स्थापन, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, बार्नेज एवं बारस्टार जीन किस जीवाणु से लिए गए। सिंपल सा क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई बार्नेज एवं बारस्टार जीन किस जीवाणु से लिए गए। Barnase and Barstar gene are taken from which bacteria. तो ध्यान रखना इसका नाम है दोस्तों बेसिलस, कौन सा है, बेसिलस एमाइलो, एमाइलो लिक्वी, ठीक है, एमाइलो लिक्विफेशियंस, ठीक है, फेशियंस, और अंडरलाइन करना नहीं भूलना है, ठीक है, बेसिलस एमाइलो लिक्विफेशियंस, ठीक है। तो ये आपका एक नंबर का क्वेश्चन है जो बायोटेक्नोलॉजी वाले पार्ट से आया था। एक शब्द में लिख दिया ये जीवाणु का नाम, बस इसमें और कुछ करना ही नहीं है आपको। चलो भाई आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भाई आवश्यकता से अधिक सिंचाई एवं खाद देने पर फसलों पर नाश कीटों का क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो अगर आप आवश्यकता से अधिक कोई भी चीज़ होती है तो हमेशा दिक्कत करती है। हमने पढ़ा है भाई मारवाड़ी में भी अपने हैं भाई ज़्यादा खाई तो पचे कोनी, मतलब वो कुछ न कुछ तो गड़बड़ी करता ही है। नॉर्मल सी बात है भाई, ज़्यादा खाओगे या कुछ भी कोई भी चीज़ ज़्यादा ही दोगे तो उसके आपके साइड इफेक्ट ही आएंगे, कोई अच्छी चीज़ नहीं आएंगी। भाई ज़्यादा खाओगे तो मोटापा ही बढ़ेगा और तो कुछ होगा नहीं। तो सीधी सी बात है, देखो अपन सबसे पहले बात करते हैं किसकी, खाद में। अगर आप नाइट्रोजन पौधों को ज़्यादा दे रहे हो बच्चों, क्या है, अगर आप पौधों को नाइट्रोजन ज़्यादा दे रहे हो, अब आपको पता है नाइट्रोजन किस काम आता है आपके वानस्पतिक वृद्धि के अंदर, क्या आएगा, वानस्पतिक वृद्धि। अब वानस्पतिक मतलब वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होगी। अब नॉर्मल सी बात है भाई, वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होगी मतलब कोमल भाग ज़्यादा निकलेंगे। और आपको पता है भाई इंसेक्ट को क्या चाहिए, कोमल पार्ट होता है वो खाने में उसको अच्छा लगता है। भाई थारका ने एक तो नुक्ति रख दिया और एक काजू कतली रख दिया, सीधी सी बात है काजू कतली ज़्यादा ही खाओगे ना और नुक्ति तो नहीं खाओगे। तो यही बात होती है भाई इंसेक्ट के पास अगर कोमल भाग ज़्यादा होगा तो उन्हीं पर आपके अटैक करेगा। तो सीधी सी बात है नाइट्रोजन अधिक देने से वानस्पतिक वृद्धि अधिक होती है, जिससे कोमल भाग या पौधे की जो वानस्पतिक वृद्धि सिर्फ पत्तियां पुत्तियां वही निकलेगी, फल तो निकलेगा नहीं, ठीक है। इससे आपका इंसेक्ट क्या करेगा, ज़्यादा उस पर अटैक होगा। इसीलिए बोला जाता है भाई आपको जो भी न्यूट्रिएंट या कोई भी पोषक तत्व तो खाद दे रहे हो तो उसको आपको किस मात्रा के अंदर देना है बच्चों, ध्यान रख लेना कौन सी मात्रा के अंदर देना है आपको, निश्चित मात्रा के अंदर देना है। क्या करना है आपको, निश्चित मात्रा के अंदर देना है, ठीक है। अब इसके अलावा पानी का तो नॉर्मल सी बात है, अगर नॉर्मल सिंचाई देते रहोगे तो पौधा अच्छे से ग्रो करता रहेगा। अगर ज़्यादा पानी दे के देते हो तो इसका आपका क्या इंसेक्ट का प्रकोप ज़्यादा हो जाता है। अब आपको क्या सर इसको लिखना कहते हैं, ऐसे लिखना है कि भाई आपको देखो मैं बोल के बताता हूँ भाई, आवश्यकता से अधिक सिंचाई व खाद देने पर फसलों पर नाशजीवी कीटों का क्या प्रभाव पड़ता है। तो आपको ऐसे लिखना है, आवश्यकता से अधिक सिंचाई एवं खाद देने पर खाद देने पर फसलों पर नाशजीवी कीटों का प्रकोप अधिक हो जाता है। जैसे पौधों में अगर नाइट्रोजन की मात्रा को ज़्यादा दिया जाएगा तो शुगर केन के अंदर पायरिला का प्रकोप बढ़ जाता है। साथ ही नाइट्रोजन क्या करता है, पौधे की वानस्पतिक वृद्धि बढ़ाएगा, जिससे क्या होगा, कोमल भाग या पत्ते पुत्ते है वो भी है वो ज़्यादा निकलेगी, जिससे इंसेक्ट का अटैक क्या होगा, ज़्यादा होगा। इसीलिए आपको क्या करना है, निश्चित मात्रा में सारे जो पोषक तत्व है, चाहे नाइट्रोजन है, चाहे फास्फोरस है आपका, चाहे पोटेशियम है, उनको देना चाहिए। और अधिक सिंचाई करते हैं तो भी आपके क्या होता है अभी जो नाशजीवी कीट या इंसेक्ट पेस्ट होते हैं उनका प्रकोप या आपके जो इफेक्ट होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है बच्चों। चले भाई आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने बच्चों कि भाई उत्तक से किसे कहा जाता है। मैंने आपके सामने कल जब आपको पाठ्यक्रम बताया था तो मैंने आपको अच्छे से बोला था भाई पाँच नंबर जो आपके प्लांट पैथोलॉजी वाला है, कौन सा है, पादप रोग विज्ञान। इस पादप रोग विज्ञान के अंदर आपके शुरुआत में कितनी डेफिनेशन दे रखी है, पच्चीस डेफिनेशन, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, पच्चीस से एक डेफिनेशन आपके दे रखी है। उन डेफिनेशनों को अच्छे से पढ़ लेना बच्चों, वहां से एक नंबर का क्वेश्चन कन्फर्म आने वाला। जैसे आया ऊतक से नेक्रोसिस, मतलब ऊतकों का या कोशिकाओं का मरना ही आपके क्या कहलाता है, ऊतक से। अब आपको इतना ही लिखना है, कोशिकाओं या ऊतक का मरना ही क्या कहलाता है, ऊतक से कहलाता है। अब तुम उसमें ज़्यादा अपना क्या आता है दिमाग या अपने होता है ना बच्चों, क्या होता है कुछ न कुछ अटपटा आइडिया आता रहता है। जब बच्चे को क्वेश्चन नहीं आता ना, वो क्वेश्चन इतना तकड़ा बना देता है उसका आंसर, जिसे कई बार किसी बच्चे को किसी और को भी नहीं पता चलता। जैसे बोला जाए क्वेश्चन आया कि भाई गाय पर प्रकाश डालिए, तो बच्चे क्या करते हैं, गाय का चित्र बना के उस पर प्रकाश डाल देते हैं। ऐसा नहीं लिखते कि भाई गाय ये होती है, गाय में इतनी टांगे, कान, नाक ये होता है, ऐसे ऐसे यहाँ पर है, वो नहीं, गाय का चित्र बने और उस पर क्या डाल दे प्रकाश। तो आपको भी ऐसे नहीं करना है, सीधा सा लिख देना है ऊतक से नेक्रोसिस मीन्स कोशिकाओं या ऊतकों का यानी टिश्यू का मरना, ठीक है। और पांच नंबर टॉपिक में जो डेफिनेशन है, शुरुआत वाली जो परिभाषाएं दे रखी है वो आपको याद कर लेनी है, वहीं से आपका ऐसा एक क्वेश्चन आ जाएगा। चलें आगे, अगला क्वेश्चन है सरसों के सफेद रोली के प्रबंधन में उपयोगी कवकनाशियों के नाम बताइए। ज़्यादा नहीं है, चार पांच जो भी कवकनाशी है उनका आपको नाम याद रख लेना है। इसके अंदर आपका आ जाएगा दोस्तों मेटालेक्सिल, कौन सा आ जाएगा मेटालेक्सिल। इसके अलावा मैनकोजेब, वो कौन सा है मैनकोजेब, ये आपके कवकनाशी हो गए, ठीक है। एक शब्द में आंसर देना था, हमने दे दिया। इस प्रकार से आपको आंसर लिखते हुए चलना है बच्चों। उसके बाद अगला है अंड जरायुज सूत्रकृमि से आप क्या समझते हैं, what do what do you understand by ovoviviparous nematode. मतलब इसका सीधा सा मतलब होता है बच्चों, वह जीव जो अंडों को अपने अंदर ही से सेचते हैं, मतलब हैचिंग उनकी अपने शरीर के अंदर ही होती है, और सीधे ही क्या होता है, एक नवजात को या जिंदा को ही क्या करते हैं, जन्म देते हैं, उनको अपन क्या बोलते हैं, अंड जरायुज या ओवो विविपेरस बोला जाता है। मतलब जो अंडा होगा वो उसको अपने अंदर ही सेचन करेंगे, देन उसके बाद वो क्या करेंगे, जिंदा को जीव को क्या कर देंगे, आपके जन्म दे देंगे, ठीक है। जैसे एक होगा उस एक को अपने अंदर ही क्या करेंगे, सेचन करेंगे, और सीधे किसका निकालेंगे, किसको निकालेंगे, वो आपके लार्वा को निकालेंगे। तो ये आपके क्या कहलाता है, अंड जरायु या ओवो विविपेरस, ठीक है। चलें आगे, अगला है आपके सामने जोंक की लार में पाया जाने वाला प्रतिस्कंदक का नाम बताइए। Name the anticoagulant found in leech. सीधी सी बात है हिरुडीन। कौन सा है आपका, हिरुडीन या हिरुडिनेरिया, हिरुडीन। ये आपको मैंने पहले बताया था, इंग्लिश में भी आपको हिरुडीन ही बोला जाता है। चले बच्चों आगे, अगला है आपके सामने किस ऋतु में मछली नहीं पकड़नी चाहिए, इन विच सीजन. भाई वो कौन सा सीजन है when one should not fishing, ठीक है भाई। आप अपन वो क्या बोलते हैं ना, मछली नहीं पकड़ी जाती है, तो ध्यान रख लेना दक्षिण पश्चिमी मानसून के उपरांत। सिंपल सा फंडा अभी मैं आपको बताता हूँ भाई, दक्षिण पश्चिमी मानसून के पश्चात, दक्षिण पश्चिमी मानसून के उपरांत, मानसून के उपरांत। अब क्यों नहीं पकड़नी चाहिए, तो सीधी सी बात हो, देखो आपको एक नॉर्मल सी बात बताता हूँ भाई क्यों नहीं पकड़नी चाहिए। देखो नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट होता है भाई, जब दक्षिण पश्चिम में मानसून आता है तो उसके पश्चात इनका क्या आता है, ब्रीडिंग सीजन, मतलब बच्चे देने का आपके क्या आता है, सीजन आता है। अगर उस समय अगर आप मछली पकड़ लोगे तो वो बच्चे नहीं दे पाएगी, अगर बच्चे नहीं दे पाएगी तो सीधी सी बात है भाई मछलियों की संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। फिर आप साल भर मछली कहाँ से खाओगे, बोलते हैं मच्छी खानी है मच्छी खानी है, फिर मच्छी खाओगे कैसे। तो इसीलिए बोला जाता है भाई जब दक्षिण पश्चिम में मानसून आता है तो उसके उपरांत कुछ समय के लिए आपको क्या करनी है कि भाई मछली नहीं पकड़नी है, क्योंकि उस समय उनका क्या होता है, ब्रीडिंग सीजन होता है। तो आप लिख सकते हो भाई दक्षिण पश्चिमी मानसून के उपरांत मछली नहीं पकड़ी जाती, ठीक है, क्योंकि इनका उस समय क्या आता है, ब्रीडिंग सीजन या स्पॉन टाइम आता है। चले भाई आगे, चलो बच्चों आगे चलते हैं, ठीक है। तो ये तो आपके क्वेश्चन रहने वाले थे बच्चों, ठीक है। सेक्शन ए में तीन प्रकार के आधे आधे नंबर के जो वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव या फिल इन द ब्लैंक्स रिक्त स्थान, इसके अलावा आपके आने वाले थे एक एक नंबर के क्वेश्चन। अब आपका आएगा बच्चों सेक्शन बी, ठीक है। इस सेक्शन बी में आपके शब्द सीमा रहेगी पचास शब्द, ठीक है। मीन्स भाई अब आपको क्या करना है बच्चों, ध्यान रखना है भाई आपको कितने शब्द के अंदर आंसर लिखना है, पचास शब्द यानी वर्ड लिमिट अब आपकी कितनी हो गई, पचास शब्द हो गई। और ये जितने भी क्वेश्चन रहने वाले हैं जो जिसको अपन लघुरात्मक बोल रहे हैं, ये आपके डेढ़ नंबर के रहने वाले हैं बच्चों। कितने रहने वाले हैं, डेढ़ नंबर के। तो इन चीज़ों को आपको स्पेसिफिकली याद करते देखना है। प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का रहेगा, डेढ़ नंबर का। वर्ड लिमिट कितनी है, पचास शब्द। तो इनको आपको पचास शब्द में अच्छे से लिखना है। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने कि भाई उद्गम केंद्र से क्या अभिप्राय है और उद्गम केंद्र के प्रकार लिखिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उद्गम केंद्र तो ऐसे लिखना है, उद्गम केंद्र, ठीक है, उद्गम केंद्र। पहले ऐसे लिखो बच्चों, देने वाला व्यक्ति कौन था, वेविलोव। कौन था, वेविलोव। फिर आपको क्या लिखनी है, इसकी परिभाषा। क्या लिखनी है, परिभाषा। भाई उद्गम केंद्र किसको बोला जाता है, उद्गम यानी सेंटर ऑफ ओरिजिन, जहाँ किसी भी आपकी क्या है उसकी जंगली प्रजाति रिलेटेड रह रही है या जहाँ पर उसकी क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है, उसी को अपन क्या बोलेंगे, वो तो आपके दोस्तों उद्गम के अंदर या सेंटर ऑफ ओरिजिन बोला जाएगा। भाई कोई भी जो प्रजाति है, जैसे गेहूं है, गेहूं का ओरिजिन कहाँ पर है, सबसे पहले वो कहाँ पर आपके उगई या उसकी सबसे पहले जो जंगली प्रजाति है वो कहाँ पर देखी गई, वो सारा उसका क्या हो जाएगा, सेंटर ऑफ ओरिजिन। फिर आपको लिखना है टाइप, तो लिख लेना है, ये दो प्रकार के होते हैं। इस प्रकार से आपको टेबल बनानी है भाई उद्गम केंद्र के प्रकार, ठीक है, भाई centre of origin, types of centre of origin, इस प्रकार से फिर टेबल बनानी, एक प्रकार तो लिखना है प्राथमिक, ठीक है, या प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन, और दूसरा लगा देना है से आपके द्वितीयक, ठीक है।
कौन सा? सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन। प्राथमिक आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों? जहाँ पर सबसे पहले वो उगी थी, थी या सबसे ज़्यादा वो क्या रही थी दोस्तों, देखी गई, ठीक है, या जहाँ पर उसकी जंगली प्रजाति रह रही है। सेकेंडरी कहाँ पर बोला जाएगा भाई? वो वहाँ कोई भी क्रॉप है जहाँ पर बहुत ज़्यादा उगाने लग गई और उसकी जो अभी प्रेजेंट टाइम पर स्पीसीज है वो सबसे ज़्यादा पाई जा रही है। जैसे मैं आपको एक नॉर्मल उदाहरण लेके चलता हूँ। देखो सबसे पहले जैसे आम का लेता हूँ मैं, आम है, आम का प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन बात करेंगे, उदाहरण के तौर पर समझा रहा हूँ दोस्तों, कौन सा है? भारत। प्राइमरी कौन सा हो गया? भारत। भाई सबसे पहले इसकी जो जंगली प्रजातियां है वो भी है, या इसको सबसे पहले देखा गया, या इसका सबसे पहले जो खेती भी हो रही थी वो कहाँ पर हो रही थी? भारत के अंदर। तो वो इसका क्या हो गया? प्राथमिक सेंटर ऑफ ओरिजिन। अब अपन बात करेंगे द्वितीयक। अब क्या हुआ समय के साथ, जो अपने पास का एक देश ले लो जैसे श्रीलंका, श्रीलंका के अंदर क्या हो गया भी आम सबसे ज़्यादा ग्रो होने लग गया, या अब इसकी स्पीसीज सबसे ज़्यादा कहाँ पर ग्रो हो रही है? श्रीलंका के अंदर हो रही है। तो श्रीलंका इसका क्या हो जाएगा? द्वितीय या सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो इस प्रकार से आप आराम से इनको लिख सकते हो दोस्तों, ठीक है। भाई जिस जिस क्षेत्र में किसी फसल की उत्पत्ति, ठीक है, उसकी जंगली प्रजातियों से हुई है तो वो आपका कौन सा हो जाएगा? प्राथमिक। सेकेंडरी आपको क्या लिखना है? जिस क्षेत्र में किसी फसल के कृषि कल्टीवेटेड जो फॉर्म है वो आपके अधिक उगाई जा रही है तो वो उसका कौन सा हो जाएगा? सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन। चले बच्चों आगे। अब देखो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसी प्रकार से पौधों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण को कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो सीधी सी बात होती है बच्चों, ये बायोटेक्नोलॉजी का है आपके, इसमें आपको ध्यान रखना क्या होता है, जो राइजोबियम मेलिलोटा या राइजोबियम होता है इसके अंदर आपका पाया जाता है निफ जीन। कौन सा पाया जाता है? राइजोबियम के अंदर पाया जाता है निफ जीन। कौन सा जीन पाया जाता है? निफ जीन। इस निफ जीन को निकाल कर एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफॉर्मिस यानी टीआई प्लाज्मिड के द्वारा आपको क्या करना है, पौधों के अंदर डाल देना। कौन से पौधों के अंदर डाल देना, जैसे गेहूं वेहूं के अंदर, जिससे क्या होगी, उनकी जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण की जो क्षमता होगी वो आपके क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब आप इसको लिखोगे कैसे, तो अच्छे से इस प्रकार से वो लिखते हुए चलना है कि भाई राइजोबियम या राइजोबियम जो मेलिलोट है ये स्पाई स्पीसीज है, उससे आपको निफ जीन निकालना, ठीक है, निकाल के वाहक एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफॉर्मिस या टी प्लाज्मिड के द्वारा पौधे जैसे गेहूं, चावल या आपके जो लेग्यूमिनस कुल की फसलें होती हैं उनके अंदर प्रवेश करवा दिया जाता है, जिससे उनमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। चले भाई आगे, इस प्रकार से आपको लिखना है। चले आगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भाई पौध संरक्षण यंत्रों का चुनाव करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। What thing should be kept in mind while selecting plant protection equipment. सीधी सी बात है, जब भी मार्केट में कोई भी चीज़ खरीदने जाते हो तो क्या देखोगे, भाई अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, प्लास्टिक व्लास्टिक की नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नॉर्मल सी अच्छी बनी हुई होनी चाहिए। इसके अलावा आपको क्या ध्यान रखना है दोस्तों कि उसकी कीमत भी ज़्यादा आपके नहीं होनी चाहिए, अच्छा होना चाहिए, सुधार मरम्मत की पास में भी कोई जगह होनी चाहिए। देखो नॉर्मल सी बातें ध्यान रखनी है। सबसे पहले ज़्यादा महंगी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, रख रखाव है वो आपका अच्छे से हो सके उसका। इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है कि भाई उसकी कीमत के अनुरूप वो कार्य भी करनी चाहिए। और उसका जो मेंटेनेंस है भाई, जैसे मैं कोई भी कार लेके आ जाऊं और उसकी मरम्मत के पास में कोई दुकान ही नहीं हो तो कोई मतलब थोड़ी है। तो इसलिए कोई भी यंत्र लेके आओ तो उसकी मरम्मत के लिए या उसका रख रखाव के लिए या उसकी अपन वापस रिपेयरिंग भी करवानी हो तो पास में उसका कुछ न कुछ स्टोर आपका होना चाहिए। इसके अलावा वो धातु प्लास्टिक, धातु या प्लास्टिक की नहीं बनी हुई होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपका काम ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। चार पांच जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके इसके अंदर भाई चुनाव करते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। मैं वापस बोल देता हूँ, ठीक है। पहला है भाई वो आपके कम खर्चीली होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, जितनी कीमत है उसके अनुरूप कार्य करने वाली होनी चाहिए, ठीक है। मरम्मत या रख रखाव का पास में कोई ना कोई आपकी स्टोर होना चाहिए और आपके जंग मटेरियल से नहीं बनी हुई चाहिए, ठीक है। जो जंग लगे भाई ऐसी धातु नहीं होनी चाहिए जिससे ऐसी धातु या प्लास्टिक का उपयोग नहीं करना है जिससे उसमें क्या लग जाए, जंग लग जाए। आपको कौन सी काम में लेनी है, असंरक्षण जिसमें जंग नहीं लगे ऐसी धातु या प्लास्टिक आपको काम में लेनी है। चले भाई आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अब मैं दोस्तों आपके सामने जल्दी इनको लेते हुए चलूंगा, ठीक है। अगला आता है एम्ब्रियो कल्चर क्या होता है, तो मैंने आपके सामने सारा लिख रखा भाई एम्ब्रियो कल्चर क्या होता है। सीधी सी बात है, टिश्यू कल्चर है। टिश्यू कल्चर को दो तीन स्टेप ध्यान रखना है। कोई भी चीज़ है उसको लाएंगे, लाने के बाद उसको कल्चर के अंदर, उसके अंदर सस्पेंशन उसके अंदर रखेंगे, रखने के बाद उससे आपका एक नया प्लांट तैयार हो जाएगा। नॉर्मल सी बात क्या रखनी ध्यान, कोई भी चीज़ लाओ जैसे एम्ब्रियो लाए, पोलन है, कुछ भी लाओ, न्यूट्रिएंट कल्चर न्यूट्रिएंट मीडिया के अंदर डालो, डालने के बाद वो क्या हो जाएगा, धीरे धीरे ग्रो होगा और उससे आपका एक नया प्लांट बन जाएगा। यही चीज़ इसमें लिखी गई है आपके कि भ्रूण संवर्धन के तहत सबसे पहले परवरित हो रहे बीजों से जो तरुण भ्रूण है वो अपन क्या करेंगे, निकालेंगे, भ्रूण लेके आना है, लेने के बाद उसको क्या करेंगे, पोस्ट मीडियम यानी आपके न्यूट्रिएंट मीडिया के अंदर संवर्धित करेंगे। संवर्धित करने को ही अपन क्या बोलेंगे, भ्रूण संवर्धन बोला जाता है। और ध्यान रखना है आपको, इसमें क्या ध्यान रखना है कि भाई जो आप तरुण भ्रूणों का निलंबन सस्पेंशन तैयार कर रहे हो तो उस समय जो एम्ब्रियो है या उसके आसपास की जो कवरिंग है, ठीक है, वो क्या होनी चाहिए, क्षतिग्रस्त नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो क्या करेगा, उनको जिब्रेलिन की पूर्ति करेगा। तो हर किसी भी कल्चर के अंदर जो प्लांट टिश्यू कल्चर में यही ध्यान रखना, लाओ, लाने के बाद पोस्ट मीडियम में रखो और उससे आपके पौधे की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। तो इसका आप आराम से बच्चों स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। मैं हर चीज़ आपके सामने कवर करता हुआ चलूँगा, तो आप इसका अच्छे से क्या ले सकते हो स्क्रीनशॉट। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो भी आप लिख सकते हैं भाई एम्ब्रियो कल्चर क्या होता है। देखो under embryo culture young embryo निकालेंगे, देन उसको क्या करेंगे, ग्रोइंग करेंगे ऑन न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर और उससे अपन क्या निकालेंगे, प्लांट निकालेंगे। ये चीज़ आप ध्यान रखने हैं बच्चों, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना इस चीज़ का। चले भाई आगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अनाज के सुरक्षित भंडारण के लिए क्या सावधानी रखनी चाहिए। भाई घरे आप अनाज रखा जन के के सावधानी रखा, वही चीज़ें इसमें आपको लिख देनी है। भाई आपको जो भी अनाज है उसको बोरी के अंदर भरना है। इसके अलावा नीम की निम्बोली का उपयोग करना, जब स्टोर करो तो उसमें नीम की निम्बोली डाल देनी है। इसके अलावा जब भी स्टोर करो तो जो भीत होती है उससे 50 सेंटीमीटर की दूरी छोड़कर ही आपको क्या करना है, कट्टे वट्टे है वो सारे रखने। इसके अलावा जो नमी है दोस्तों वो आपकी 10 से 12 परसेंट होनी चाहिए, 10 से 12 परसेंट से ऊपर आपकी नमी नहीं होनी। तो इस प्रकार से आपको पॉइंट बनाते हुए लिखना है, ठीक है। जैसे आप ये नाम लिख के पहला पॉइंट, उसके बाद सेकंड पॉइंट, इस प्रकार से पॉइंट बनाते हुए लिखना है। आपके दीवारों से दूर रखनी चाहिए, दीवारों से दूर। इसके अलावा 10 से 12 परसेंट, दस से बारह परसेंट कम नमी, ठीक है, 10 से 12 परसेंट ही नमी होनी चाहिए, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, इतनी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा नीम की निम्बोली का उपयोग करना है, नीम की नीम्बोली का उपयोग करना है। तो ये सारी बातें जो नॉर्मल नॉर्मल फैक्ट है वो आपको याद रखने हैं दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा इसमें कोई भी कंकर मटेरियल या कुछ भी आपका नहीं होना चाहिए, अच्छे से छान वान कर आपको स्टोर करना है। तो ये बेसिक बेसिक जो बातें हैं वो आपको ध्यान रखनी है। अब देखो अगला है स्थानिक रोग व महामारी रोग को विभाजित कीजिए। देखो दो चीज़ होती है, एक होता है एंडेमिक और एक आपका कौन सा होता है बच्चों, ध्यान रख लेना है, एक होता है एंडेमिक और एक होता है एपिडेमिक। कौन सा होता है दोस्तों, एक होता है एंडेमिक, एक होता है एपिडेमिक। कौन सा होता है, एपिडेमिक। एक आपका आएगा पेंडेमिक, कौन सा आएगा, पेंडेमिक। और एक आपका इससे पहले आता है दोस्तों स्पोरेडिक। कौन सा आता है, स्पोरेडिक। कौन सा आएगा, स्पोरेडिक। ये आपका दोस्तों एक लोकल जगह पर आएगा और कभी कभार आएगा, ठीक है, छुटमुट आता है, इसका हिंदी में इसको यही बोला जाता है छुटमुट, ठीक है, कभी कभार आया कभी नहीं आया वो है नहीं, ठीक है। उसके बाद आता है ये होगा एक विशेष स्थान पर, एक एंडेमिक मतलब एंड, एक एंड मतलब एक विशेष जगह की बात हो रही है, विशेष स्थान पर आएगा दोस्तों। क्या आएगा, विशेष स्थान पर आएगा। कहाँ पर आएगा, विशेष स्थान पर, और आपका स्थायी रूप से आएगा। किस रूप में आएगा, स्थायी रूप में आएगा। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद आपका कौन सा आता है दोस्तों अगला, एपिडेमिक, ठीक है। एपिडेमिक क्या होता है दोस्तों, उग्र रूप में आएगा, बहुत सारे लोगों में आएगा, और कैसे आएगा, उग्र रूप में आता है। और जब आपका पूरे विश्व के अंदर या एक पूरे ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर जो चीज़ आ रही है उसको अपन क्या बोलेंगे, पेंडेमिक। देखो चार चीज़ है स्पेसिफिक ध्यान रखना। स्पोरेडिक मतलब कभी कभार छिटपिट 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 आता है ना, वो आपका कौन सा है, छुटपुट जो आएगा वो कौन सा है, स्पोरेडिक। एंडेमिक एक विशेष स्थान पर आएगा, जैसे दार्जिलिंग के अंदर आपका वार डिजीज है उस पर संगरोध लगा, वो आपका कैसा है, एंडेमिक है, विशेष दार्जिलिंग में ही आ रहा है और स्थायी रूप से दार्जिलिंग में रेगुलर बेसिस पर आ रहा है। एपिडेमिक क्या होगा, थोड़े से एंडेमिक से बड़े स्तर पर होगा, लेकिन पेंडेमिक से छोटे स्तर पर, बीच के स्तर पर होगा, कुछ ही लोगों में मतलब बहुत सारे लोगों में आएगा और एक साथ आएगा और उग्र रूप में आएगा। भाई मान लीजिए भाई दार्जिलिंग की बात हो रही है तो पूरे पश्चिम बंगाल के अंदर कोई चीज़ आ रही है, this called is epidemic. Then उसके बाद अलग पेंडेमिक, जैसे कोरोना महामारी आई वो आपकी क्या थी दोस्तों, पेंडेमिक थी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, ठीक है। तो आपके बहुत सारे लोगों में आ रहा है उग्र रूप में वो एपिडेमिक, और बहुत ज़्यादा आ रहा है, विश्वव्यापी हो रहा है, वो आपका क्या कहलाएगा, किसी महाद्वीप में आ रहा है, द्वीप में आ रहा है, वो कौन सा है, पेंडेमिक। ये आपका पूरा महाद्वीप या द्वीप को क्या कर रहा है, कवर कर रहा है। बहुत सारे लोगों में कैसा आएगा, उग्र रूप में, बहुत सारे लोगों में उग्र रूप में, बहुत सारे लोग उग्र रूप में आएगा। तो कभी भी इन चार चीज़ों में कंफ्यूजन नहीं होना है। स्पोरेडिक छुटपुट आएगा, एंडेमिक विशेष स्थान पर स्थायी रूप से बहुत सारे लोगों में, पेंडेमिक से बड़े स्तर पर, मतलब एपिडेमिक से एंडेमिक से बड़े स्तर पर, लेकिन पेंडेमिक से छोटे स्तर पर उग्र रूप में और बहुत सारे लोगों के अंदर आ रहा है, देन कॉलेज एपिडेमिक और पेंडेमिक मीन्स महाद्वीप या कोई एक बड़े क्षेत्र के अंदर आ रहा है, दिस कॉल्ड इज पेंडेमिक. चलें भाई अच्छो आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, दीमक को सामाजिक कीट क्यों कहते हैं? नॉर्मल सी बात है, मैं आपको पहले सीधा बोल के बता देता हूँ भाई इसको सोशल इंसेक्ट क्यों बोला जाता है। देखो दीमक होता है सबसे पहले टर्मेरिया के अंदर रहता है, अपना खुद का आवास बनाकर रहता है। इसके अंदर आपके सारे होते हैं भाई, मधुमक्खी क्या बोलते हैं दोस्तों, इसके अंदर रन भी नर भी होता है, खुद की रानी होती है, वर्कर होते हैं, सोल्जर होते हैं, ठीक है भाई। जिस प्रकार से घर का परिवार होता है ना, वैसे वैसे ही अपना परिवार, जिसमें नर मादा आपके सोल्जर जो उसकी रक्षा करते हैं, वर्कर जो उसके लिए काम करते हैं, सारे ही होते हैं, एक दूसरे में मिलजुल के रहता है, सारों को कार्यों का विभाजन होता रहता है। तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर पाई जाती है जिस प्रकार से किसी भी सामाजिक संगठन के अंदर होता है। तो इसीलिए इसको क्या बोला गया, सोशल इंसेक्ट। तो अगर आपसे पूछा जाए कि लिखो तो इसमें यही लिखना है कि जो आपके दीमक को सामाजिक कीट या सोशल इंसेक्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अपना जो आवास है वो टर्मिट एरिया के रूप में बनाकर रहता है तथा इसमें आपके नर मादा वर्कर यानी जो आपके श्रमिक और सोल्जर सभी पाए जाते हैं साथ ही, ठीक है। और हर जो आपकी कास्ट है उस कास्ट का क्या होता है, कार्य विभाजन होता है। भाई नर होता है उसका कार्य यही रहेगा भाई वो मादा को प्रेग्नेंट करे, मादा का कार्य हमेशा यही रहेगा भाई वो बच्चे को क्या देगी, जन्म देगी। वर्कर का कार्य यही रहेगा भाई आपको उसको टर्मिनल एरिया के अंदर रहने वाली जो नर और मादा है उसको क्या देंगे, खाना देना है। और जो सोल्जर होगा उसका कार्य यही होगा भाई उसकी क्या करेगा, रक्षा करेगा। चले बच्चों आगे, ठीक है। इसके बाद अगला है मूंगफली के विषाणु गुच्छ रोग के प्रमुख लक्षण। What are the main symptom of peanut. देखो चार पांच आपको लिखने पॉइंट बना के, जैसे मैंने लिख रखे हैं भाई इस लक्षण के आपके बुआई के तीस से पैंतीस दिन बाद आएंगे, ऐसा लिख के उसके बाद अगला पॉइंट डाल देना है भाई इसकी संक्रमित पौधे कैसे रहेंगे, आधा आकार में अत्यधिक छोटे गहरे हरे रंग के हो जाएंगे और गुच्छों में बदलेंगे। अगला पॉइंट पत्तियों पर पीले रंग के धब्बे बन जाएंगे, ठीक है। पुष्प नहीं बनेंगे, पुष्प नहीं बनेंगे तो फलियां नहीं आएगी, फलियां बहुत कम आएगी, आएगी तो कैसी रहेगी, छोटी रह जाएगी। तो इस प्रकार से आएंगे। आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों इसका भी, आपको भी इसी प्रकार से लिखना है दोस्तों, आराम से देखते हुए लिखना है इनको, है ना, सारी चीज़ों को, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, इंग्लिश वाले भी देख ले बच्चों, इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद है सूत्रकृमि का चित्र। तो देखो आपको भी इस प्रकार से चित्र बना के आना है भाई, दे रखा है सूत्रकृमि का नामांकित चित्र। तो इस प्रकार से आपको भी एक अच्छा चित्र बना के आना है, अच्छे से याद कर लेना। मैं आपके लिए एक और क्लास एक्स्ट्रा लेके आऊँगा जिसमें अपन बात करेंगे भाई कैसे है आपको जो चित्र कौन कौन से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं बायोलॉजी के अंदर जो आपके आ सकते हैं, ठीक है। तो देखो इसमें आपको सारा लिख लेना है। इधर ये वेजाइना होती है, ये पीछे एनस होता है, ये इसके अंदर स्टाइलेट होती है, इसके अलावा ये ऊपर इसकी जो क्यूटिकल कवरिंग होती है, इसके अलावा इसका जो इसोफेगस है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चले बच्चों आगे आगे। अगला है एकल और मिश्रित मछली पालन में कोई दो अंतर। मैं आपको बोल के सीधा बता देता हूँ दोस्तों, हमें बहुत हो चुका है, ठीक है। आपके और भी क्वेश्चन आगे बढ़े पड़े हैं। देखो तो मिश्रित होगी उसमें ध्यान रखना भी दो या तीन स्पीशीज को साथ में पाला जाएगा और वही मछलियों को पाला जाएगा जो क्या सकती है एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल है, ठीक है, अच्छे से रह सकती है, ठीक है। एकल में क्या होगा, एक स्पेसिफिक जो जाति होगी उसी की आपकी खेती की जाएगी, उन्हीं मछलियों को काम में लिया जाएगा। इससे क्या कर सकते हैं अपन, जो स्पेसिफिक है अच्छे से प्रोडक्शन ले सकते हैं और अच्छे से उसकी आपको कीमत भी मिल जाएगी। तो ये दो चीज़ होती है, एकल मीन्स एक जाति, मिश्रित मतलब मल्टी मतलब मिक्स, सीधी सी बात है। तो दो से तीन, जिसको अपन क्या बोलते हैं, पोली, ठीक है। चले बच्चों आगे, अगला क्वेश्चन है आपके सामने घोंघा के सामान्य लक्षण। तो जो कैरेक्टरिस्टिक है, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ घोंघा के, भाई आपका इसके अंदर श्वसन तंत्र पाया जाता है, उत्सर्जन तंत्र होता है, ठीक है। इसके अलावा मैं अभी आपको बता देता हूँ दोस्तों, तीन चार कैरेक्टर बोल के। तो देखो नॉर्मल नॉर्मल रहने वाले हैं कि भाई इसके सिरे पर दो जोड़े स्पर्शक पाए जाते हैं, इसका जो शरीर होता है वो कठोर आवरण से ढका रहता है। इसके अलावा इसमें आपको ध्यान रखना है भाई ये आपका उभयलिंगी प्रकार का होता है और साथ में इसमें जो रक्त संस्थान होता है, रक्त परिसंचरण तंत्र होता है, वो कैसा होगा, खुला होगा। तो इस प्रकार से आपको चार कैरेक्टर लिखने हैं। तो आपको घोंघा मतलब स्लग और जो स्नेल है, इनके चार चार कैरेक्टर आपको याद रहने चाहिए। उसके बाद है यकृत कर्मी लीवर फ्लूक का, ये देखो डायग्राम इसी प्रकार से आपको भी बनाना है, ठीक है। इसमें ऊपर वाला माउथ, ये सक्कर से, ये जेनिटल ओपनिंग, ये आगे वाला हेड है, ये वेंट्रल सक्कर, ये उसकी पूरी बॉडी, पीछे एग्जैक्टली मतलब जो इसमें से निकलने वाला पीछे वाला पार्ट। अब देखो दोस्तों बड़े बड़े क्वेश्चन है, तो इनको आप अच्छे से घर पर देखो, सॉल्व करना है आपको आराम से। क्या दे रखा है भाई, कातरा कीट के लक्षण, क्षति एवं जीवन चक्र के बारे में आपको बताना है। इसके अलावा ये आपका तीन नंबर का क्वेश्चन रहने वाला है। कितने नंबर का रहने वाला है बच्चों, तीन नंबर का क्वेश्चन रहने वाला है। सौ शब्द इसकी सीमा रहेगी, सेक्शन सी में आएंगे। टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे, तीन क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो ये आपके चैप्टर नंबर तीन, चार और छः, तीन, पाँच और छः से आने वाला है, ठीक है। छः, सात, आठ उनका एक कंबाइंड चैप्टर रहने वाला है, ठीक है। तो देखो कातरा कीट के लक्षण, सती जीवन चक्र। इसके अलावा आपसे दूसरा, हाँ इसमें ऑप्शन और आएंगे तो आप आराम से कर सकते हो, जैसे अनार की तितली, ठीक है, इसके लक्षण, सती एवं जीवन चक्र। तो देखो सबसे पहले वैज्ञानिक नाम लिखना है उसका नॉर्मल, फिर उसका परिचय दे देना है, ठीक है। अब लक्षण इस प्रकार लिखना है। देखो अगर आप अच्छे से लिखना चाहो ना बच्चों तो आराम से लिखना, जैसे पहला लिखा वयस्क का दे रखा है, ऐसे लिखना वयस्क, फिर उसके क्या कर लेना आप कैरेक्टर लिखना, जैसे लिख रखा है भाई आकार, शरीर का आकार कैसा होगा, बड़ा, तो शरीर का आकार बड़ा।
मध्यम आकार के, ठीक है, जिस पर मध्यम आकार के क्या होंगे, सफेद पंख होंगे, ठीक है। पंखों के ऊपर क्या होगी, काले रंग के बिंदु बने होंगे इस प्रकार से। तो ये कैरेक्टर किसके हो गए आपके, तो ध्यान रख लेना है बच्चों, ये आपके कैरेक्टर किसके हो जाएंगे, वयस्क के हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद लिखना है लार्वा, जिसको सुंडी भी बोला जाएगा, इसमें पंख नहीं होते। सुंडी का जो सिर का रंग होगा वो कैसा होगा आपका, गहरा भूरे रंग का होगा, तो ये आपको लिखना है। उसके बाद जीवन चक्र, अब देखो इसमें चार अवस्थाएं पाई जाती है, तो आपको किस प्रकार से एक इस प्रकार से देखो ग्राफ बना लेना है जीवन चक्र के अंदर, ठीक है दोस्तों। वयस्क, ठीक है, मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ दोस्तों, एडल्ट, ठीक है, इधर वापस एग, लार्वा, ठीक है, इधर वापस प्यूपा, और इधर वापस क्या जाएगा, एडल्ट। तो इस प्रकार से आपको भी जैसे जिसमें चार जीवन चक्र अवस्थाएं हैं उसमें आपको इस प्रकार से बनाना है, एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट। अगर किसी में तीन अवस्थाएं पाई जा रही है तो उसमें कैसे बनाओगे, एग, उसके बाद निम्फ, उसके बाद क्या है, निम्फ, उसके बाद क्या है, एडल्ट। क्या है दोस्तों, एडल्ट। देन ये इस प्रकार से जिसमें तीन पाई जा रही है इस प्रकार से चक्कर बनाओ। उसके बाद लिख देना भाई एक से लार्वे का पीरियड कितने दिन का है, कितने दिन का है अभी, लार्वा से प्यूपा कितने दिन में बन रहा है, प्यूपा से एडल्ट कितने दिन में बन रहा है, और एडल्ट से वापस एक वो तो रहेगा नहीं, ठीक है। उसके बाद इनके कैरेक्टर लिख देना भाई, एक इस कलर का होता है, लार्वा ऐसा होता है, प्यूपा इस कलर का होता है और एडल्ट इस कलर का होता है। तो इससे क्या हो जाएगा, वो स्पेसिफिकली समझ जाएगा भाई बच्चा कहना क्या चाहता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख रखी है। देखो वर्षा ऋतु के अंदर पहली बरसात के बाद आएंगे, आने के बाद क्या होंगे, मैथुन की क्रिया करेंगे भाई, मेटिंग करेंगे। उसके बाद पत्ती की निचली सतह पर क्या देंगे, आपके अंडे देंगे। और एक जो फीमेल होती है अपने जीवन काल में पंद्रह सौ अंडे देगी। अंडों से चार से पाँच दिन में सुंडी यानी लार्वा निकलेगा। देन वो लार्वा क्या करेगा, पौधे की अलग अलग पत्तियों को ध्यान रख लेना, एग है और प्यूपा, एग और प्यूपा कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, नुकसान हमेशा आपके लार्वा व एडल्ट ही पहुंचाएंगे, ये स्पेसिफिकली ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, सुंडी में अलग कई बार मोल्ट होगा, जैसे केचुआ, आप, आपने सांप देखा होगा भी जो केचुली त्यागता है, तो इसी प्रकार से ये भी क्या करेगा, अपनी त्वचा को त्यागेगा, उसको अपन क्या बोलते हैं, निर्मोचन यानी मोल्ट बोला जाता है, ठीक है। फिर वो घरे वृद्धि करता हुआ आपके किस अवस्था में आ जाएगा, प्यूपा में, इस कोसा अवस्था के अंदर आपका चेंज हो जाएगा। देन उसके बाद क्या करेगा, प्यूपा वो कठोर आवरण बना के वो एक जगह पर बंद हो जाएगी, ठीक है। प्यूपा अवस्था आगामी जो ऋतु आएगी तब तक क्या चलाई जाएगी, सुसुप्ता अवस्था में, और उसके बाद उसमें से क्या निकल जाएगा, एडल्ट। और छब्बीस से ग्यारह दिन में अपना जीवन चक्र ये क्या करता है, पूरा करता है। इसी प्रकार से आपको और किसका लिखना है, ये आपके एम से इंग्लिश में दे रखा है बच्चों, अच्छे से देख लेना, ठीक है। स्टॉप कर करके इसको इंग्लिश में देख लेना, साथ में स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना बच्चों, ठीक है। ये उसके कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए। देन उसके बाद ये उसका न्यूट्रिशन प्लांट, ये ये है आपका लॉस और इम्पोर्टेंस, भाई किस प्रकार से उसको नुकसान हो रहा है, अच्छे से मैंने दे रखा है दोस्तों। लाइफ साइकिल है आपका, सब कुछ एकदम सिस्टमेटिक तरीके से आप इनको देखते हुए चले, स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चों। अब ये अनार की तितली का मैंने दे रखा है, एक मैंने आपको समझा दिया है, एक आप आराम से इसको पढ़ लेना, मैंने बता दिया कैसे क्या कुछ आपको बनाना है, ठीक है। अब आगे चलो, देखो दोस्तों या अनार की तितली का, जो आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें है वो आपको ध्यान में रखते हुए करनी है, ठीक है। तो ये है आपके अनार की तितली का, ठीक है। इंग्लिश में भी है बच्चों, ये देख लो आराम से, ठीक है। इंग्लिश में आपको इस प्रकार से आपको लिखना है, साथ में स्क्रीन शॉट लेते हुए चलना। ये डैमेज आ गया उसका, किस प्रकार से वो आपके डैमेज करेगी। देन उसके बाद देखो दोस्तों, ये आपके इसके अंदर आएगा भाई बच्चों कि भाई लाइफ साइकिल, ये देखो इसका लाइफ साइकिल इस प्रकार से, ऐसे ही आपको भी लिखना है, ठीक है। देन अब उसके बाद आता है आपका किसी जीवाणु कोशिका का सचित्र वर्णन कीजिए या किसी कवक का प्रारूप बनाते हुए कवकों के कोई चार लक्षण। मतलब आपके सामने दो क्वेश्चन आएंगे, वापस दूसरा क्वेश्चन है अब, ठीक है, तीन नंबर का, या तो बैक्टीरिया का कोई भी सेल का एक डायग्राम बना दो या फंगस की सेल का डायग्राम बना के कैरेक्टर लिख दो। तो मैंने आपको देखो दो चित्र बना रखे हैं आपके, अच्छे से ऐसे ही आपको चित्र बनाने हैं। जैसे मैंने बैक्टीरिया का बना रखा है, ये इसके अंदर पाइल्स होती है जो चिपकने में सहायता करेगी, ये इसका बाहर का जो बैक्टीरिया की सेल का बाहर का आवरण होता है ना, ये कैप्सूल हो जाएगा, ये इसके अंदर न्यूक्लियोटाइड, ये मीजोसोम्स, क्योंकि इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, तो सीधी सी बात है श्वसन का कार्य कौन करेगा, तो आपके मीजोसोम करेगा। ये प्लाज्मिड मैंने आपको बताया था, बैक्टीरिया की सेल में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए पाया जाता है, वो डीएनए कौन सा है, आपका प्लाज्मिड है, साइटोप्लाज्म, राइबोसोम, सेल मेम्ब्रेन और सेल वाल। और साथ में आपको इनका क्या करना है, थोड़ा सा दोस्तों वर्णन करना है, ठीक है। अब आपको सारा जैसे मैंने कार्य बताया ना भाई, मीजोसोम ये होता है, प्लाज्मिड ये हो रहा है, आपका न्यूक्लियोटाइड है, कैप्सूल है जो बाहर की कवरिंग होती है उसको अपन, ठीक है, कैप्सूल बोलेंगे, पाइल्स जो बैटिंग के समय चिपकने में कार्य करता है, प्लाज्मिड, मीजोसोम। तो इनके आपको क्या करना है, छोटे छोटे से बारे में वर्णन करना है, क्योंकि तीन नंबर का क्वेश्चन है। ऐसा ही ऐसा आपके कौन सा है, ये फंगल सेल है जिसमें सेप्टम पाया जा रहा है बीच वाला, ठीक है दोस्तों। दो प्रकार के होते हैं, सेप्टेड और नॉन सेप्टेड। इसके अलावा ये गोल्जी अपरेटस, पेरोक्सिसोम, ये आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोसस, लाइसोसोम हो गया, ठीक है, वैक्यूल, ये सारी चीज़ आपके होती है बच्चों, ठीक है। इसके अलावा देखो नींबू के कैंकर रोग के लक्षण, रोगजनक एवं रोग के प्रबंधन के बारे में, और जीरे का मलानी लक्षण, रोगजनक एवं रोग प्रबंधन। देखो रोग प्रबंधन मैं आपको बता देता हूँ, लक्षण है वो आपको नॉर्मली याद करने, बाकी इनकी अपनी थ्योरी क्लासेस जरूर चलेगी। प्रबंधन में देखो सबसे पहले आपको लिखना है कल्चरल, ठीक है, सदस्य प्रबंधन, ठीक है, मतलब सदस्य प्रबंधन में यही आएगा भाई डीप प्लाविंग करनी है, क्या करनी है आपको, डीप प्लाविंग करनी है, या उनके जो रेजिड्यू है उनको आपको क्या कर देना, खत्म कर देना है, या जो बुआई है वो आगे पीछे कर देनी, तो ये आपके हमेशा सदस्य में। उसके बाद आएगा जैविक प्रबंधन। जैविक प्रबंधन में आपको हमेशा से क्या करना है दोस्तों, हर जो आपके वेराइटी मतलब जो क्रॉप है, हर जो डिजीज है उसकी दो तीन दो तीन रेजिस्टेंट वेराइटी यानी प्रतिरोधी किस्म आपको याद कर लेनी है, ठीक है। जैविक लिखना है, जैविक में क्या करना है आपको, प्रतिरोधी किस्में तैयार कर लेनी। और इसके बाद आएगा रासायनिक, ठीक है, एक दो केमिकल के नाम याद कर लेने और वो इसके अंदर लिख लेने। तो जब भी रोग प्रबंधन आपसे पूछा जाए तो ये तीन चीज़ें आपको पहले सरस्य लिखो, फिर जैविक लिखो, फिर आपके क्या लिखना, रासायनिक। रोगजनक है तो सारों का तो बच्चों आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना ही पड़ेगा। लक्षण है, लक्षण वो आपको देखते ही पता चलेगा, जैसे कैंकर हो गया, मिलानी मतलब पौधा सूखेगा, सूख कर कैसा पड़ेगा, पीला पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपके कैरेक्टर्स रह जाएंगे। तो अपन सबसे पहले बात करते हैं नींबू के कैंकर के लक्षणों की।
देखो ये तो मैंने आपका दे रखा है भाई, आप अच्छे से इनके नोट्स बना सको भाई, ये भारत में आया था, कागजी नींबू पर देखा गया। अब देखो आपके इसके लक्षण भाई वायु भाग, टहनी, पत्ती सारी चीज़ों पर आते हैं। देन उसके बाद क्या बनेंगे, मैंने बोला ना भाई पीले भूरे धब्बे बनेंगे जो कैसे होंगे, खुरदुरे या ठोस हो जाएंगे, ठीक है, संक्रमण होने पर कमजोर होकर टूट जाएंगे। तो ये जो नॉर्मल तीन चार सौ जो कैरेक्टर्स है वो आपको लिखने हैं। रोगजनक क्या है, जेंथोमोनास एक्सोपोडिजिस पैथोवा सेट्राई, और इसके बारे में थोड़ा सा लिखना अभी डंडाकार होता है, कसाब भी होता है, ठीक है, किस प्रकृति का होता है वो है। प्रबंधन मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है भैया। देखो सरस से प्रबंधन, तो कटाई छटाई कर देनी है, ठीक है, उद्यान लगाते समय ध्यान रखना भाई जमीन पर जो भी है उनको नष्ट कर दो। जैव में प्रतिरोधी किस्म और रासायनिक में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन। जब भी कोई भी बैक्टीरियल डिजीज होगा हमेशा स्ट्रेप्टोसाइक्लिन काम में ली जाएगी। ये इंग्लिश में बच्चों इसको अच्छे से देख लेना, ठीक है। ये सिम्टम्स आ गए उसके। देन उसके बाद आपका पैथोजेंस है, इसके अलावा आपका डिजीज साइकिल हो जाएगा, ठीक है, ये मैनेजमेंट, ठीक है, कल्चरल, बायोलॉजिकल, ये मैंने आपको अच्छे से बता दिया, केमिकल ये सारी। अब उसके बाद आएगा दोस्तों सेक्शन डी, आपको बड़े जो क्वेश्चन आएगा, लास्ट क्वेश्चन आएगा चार नंबर का। लास्ट क्वेश्चन कितने नंबर का आएगा बच्चों, चार नंबर का क्वेश्चन आने वाले। ये दो क्वेश्चन आएंगे, मतलब आठ नंबर का एक सेक्शन रहने वाला है। वर्ड लिमिट आपकी एक सौ पिचहत्तर शब्द रहने वाली है। वर्ड लिमिट कितनी रहने वाली है, एक सौ पिचहत्तर शब्द। पहला क्वेश्चन क्या है, पादप प्रजनन क्या है, तो पौधे के जीन प्रारूप में आपको क्या करना, परिवर्तन करने से मानव उपयोगी चीज़ों को बनाना या उगाना, ये आपका क्या कहलाता है, पादप प्रजनन। इसके उद्देश्य आपके दस से बारह अच्छे से उद्देश्य दे रखे भाई, उत्पादन अच्छा होना चाहिए भाई, हाई यील्डिंग होनी चाहिए, ठीक है भाई, उपज अधिक देने वाली होनी चाहिए। इसके अलावा वो क्या होनी चाहिए, आपके इंसेक्ट पेस्ट के प्रति रेजिस्टेंट होनी चाहिए, ठीक है, रोग प्रतिरोधी होनी चाहिए, कीट प्रतिरोधी होनी चाहिए, लवण व सारे मृदा के क्या होनी चाहिए, प्रतिरोधी होनी चाहिए। उसमें आपको एक एक पॉइंट लिखना भाई, पच्चीस से तीस परसेंट जो जैसे पहला आ गया हाई यील्डिंग भाई अधिक उत्पादन, इसका मतलब बीस से पच्चीस परसेंट आपको उत्पादन अच्छा लेना है। रोग प्रतिरोधी मतलब रोग प्रतिरोधी किस्मों का क्या करना है, विकास करना है, ठीक है। जो रोग प्रतिरोधी किस्में आप पढ़ोगे उसमें से एक एक एग्जाम्पल देते जाना, कीट वाली है तो कीट वाले भी दे देना, लवण व सारे प्रतिरोधी किस्मों का निर्माण करना, ठीक है। इसके अलावा आपको वो नए क्लाइमेट के अंदर जा सके इसके लिए उसको अनुकूल बनाना। तो इस प्रकार से आपको कम से कम बच्चों आठ से आठ या नौ तो कम से कम उद्देश्य इसके लिख के आने ही आना है। उसके बाद आता है उत्परिवर्तन जनक। अब मैं इनमें दोनों में से कोई ये करने वाला, ये वाला जो क्वेश्चन है मैं आपको अच्छे से दे रहा हूँ भाई, घर पर आपको इनको करना है भाई। उत्परिवर्तन प्रजनन क्या है और इसकी विधि को रेखा के चित्र द्वारा बनाए भाई, म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या होती है और इसको आपको क्या करना है एक डायग्राम के द्वारा, ठीक है। उसके बाद आएगा केचुए का पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाओ। ये मैंने आपको बोला था कि भाई जो आपकी यूनिट रहने वाली आठ भाई कृषि महत्व के जंतु, उसमें से चार नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन आएगा। केचुए के आर नाल का इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड पेपर में।
कन्फर्म बोल रहा हूँ दोस्तों, इनमें से एक क्वेश्चन तो कन्फर्म आएगा, या तो लोकस्ट की जो स्ट्रक्चर है वो आएगी, या आपके क्या आएगी, अर्थवर्म का डाइजेस्टिव सिस्टम। तो मैं आपके सामने चित्र देख रहा हूँ, देखो ये, तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, डाइजेस्टिव सिस्टम का क्या करना है, एक चित्र बनाना है। ये आपके केचुए की क्या है, आर नाल, जिसमें आपको सबसे पहले देखना है माउथ पार्ट, खाना अंदर आएगा, देन बक्कल कैविटी, उसके बाद फेरिंग्स के अंदर, फेरिंग्स से वो खाना, इसोफेगस, इसोफेगस से गिजार्ड, गिजार्ड उसको क्या करेगी, पीसने का कार्य करेगी। देन उसके बाद स्टोमच के अंदर, फिर ये आपका एलिमेंट्री कैनाल में जो टिम्पेन सोलर है, प्री टिम्पेन सोलर और पोस्ट टिम्पेन सोलर में आएगा, लास्ट में इंटेस्टाइन, ये पीछे फिर होता हुआ एनएस से आपका चला जाएगा। तो ये पूरी उसकी क्या होगी, एलिमेंट्री कैनाल। ये है दोस्तों आपके कौन सा ग्रास हॉपर का एक चित्र। प्रत्येक पार्ट का आपको क्या करना पड़ेगा, वर्णन। भाई इसके अंदर सबसे पहले इसको तीन भागों में डिवाइड किया, हेड, थोरेक्स और एब्डोमन, मतलब आपका सिर, इसके बाद थोरेक्स, देन आपका एब्डोमन, वक्ष और उधर वाला पार्ट। इसमें बताना भाई हेड वाले पार्ट में क्या कुछ पाया जाता है, थोरेक्स पर क्या होता है, उधर में क्या होता है, ये पीछे इसका ओविपोजिटर होता है, ठीक है। इसमें श्वसन किस प्रकार से होता है, तो स्प्राइकल से द्वारा होता है। इसके अलावा इसमें आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे होता है, कैसे खाना खाता है, mouth part, chewing and biting time में अभी पढ़े थे। इसके अलावा आपको इसके अंदर बताना है कि भाई दोस्तों भाई इसके माउथ पार्ट किस प्रकार के होते हैं, जैसे पांच प्रकार के होते हैं, लेब्रम, लेबियम, मैक्सिला, मैक्सिली, ठीक है, मैंडिबल्स, हाइपोफेरिंग्स। तो इस प्रकार उन सारों को छोटा छोटा उनके बारे में एक एक दो दो पॉइंट आपको लिखने हैं। इस प्रकार से दोस्तों ये रहा आपका MODEL PAPER। अगर इस MODEL PAPER को आपने अच्छे से देखा दोस्तों, अच्छे से पढ़ोगे, तो प्रैक्टिस करनी है और आपको पता चल जाएगा। एक वीडियो में हमने पहले ही बता दिया था आपको भाई कैसे कुछ आपका पेपर आएगा, ठीक है, क्या पाठ्यक्रम रहने वाला है, उसमें किस प्रकार से हर टॉपिक में से कैसे कैसे आपके सामने क्वेश्चंस आएंगे। तो आप अच्छे से इस पेपर को करेंगे दोस्तों। कल से दोस्तों आने वाले जो सोमवार से आपके जो थ्योरी की क्लास है जीव विज्ञान की, वो अपन स्टार्ट कर देंगे, जिसमें आपके जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं, उनको आप कवर करते हुए चलेंगे। अभी अपने पास अगर मैं agriculture biology की बात करूँ तो पेपर आपका लास्ट में उनतीस मार्च तक है, तब तक अपन एग्रीकल्चर जो बायोलॉजी है इसको अच्छे से करेंगे। और मैं आपको कम से कम पाँच से छः MODEL PAPER और है दोस्तों वो आपको सोल्व कराऊंगा। तो एक बार है इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं भी आपको वीडियो कैसा लगा। नाइस क्लास लिखना ना भूले दोस्तों, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।